अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है धूप ढल जाएगी। रूनुमाई का तोहफा पसंद आया मिजगान बेगम। सुलगते हुए अंगारे की मानिंद सनसनाता लहजा और खंजर की नोक की तरह कटीले अल्फाज जिसने इसकी तमाम हसूहे को मफलूज कर दिया था। आंखों में तमस्खुराना रंग लिए वो इसकी आंखों में झांकते हुए इस्तिफसार कर रहा था और दूसरी जानिब मिजगान हैदर पत्थर का बुत बनी बस एक टुक इसे देखे जा रही थी कि अभी वो कहेगा अरे मिजगान मैं तो मजाक कर रहा था, और वो कहेगी कि ये कैसा मजाक है जिसने मेरी जान ही निकाल दी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो हुनूस तनफ़ुर और तहकीर के रंग चेहरे पर सजाए किसी फातेह जनरल की तरह अपनी जीत के नशे में डूबा मकरू हंसी हंस रहा था। क्या हुआ? खुशी से सकता हो गया। वो इसके करीब आकर इंतहाई मासूमियत से आंखें पिटपट्टा कर बोला। इस समय मिजगान के मुंजमद जहन ने शऊर की वादी में कदम रखा। वो इंतहाई तेजी से पीछे हटती चली गई। मारे इस्तेजाब और सदमे के इसे लगा जैसे इसका सारा जिस्म शल हो गया हो और जुबान जैसे किट गई हो। मिजगान की साकित और सामित आंखों में हैरत व बेयकीनी और गम और गुस्से के बैक वक्त उभरे थे। ये ये क्या है आज़र मुक? इंतहाई दिक्कतों से इसने अपने हल्क से ये अल्फाज निकाल कर होंठों की जानिब धकेले। मम मेरा कसूर किया है? होंठ एक बार फिर साकित हो गए। वो अभी तक फटी फटी निगाहों से अपने हाथ में पकड़े पेपर को देख रही थी। इस कागज के पुर्जे को रंज और सदमे से देखती तो कभी हैरत और इस्तेजाब में घर कर सामने खड़े आज़र मुक को, जो कल रात ही इसे बया कर अपने घर में लाया और सारी रात गुजरने के बाद जब फजर के वक्त कमरे में कदम रंजा फरमाए तो रूनुमाई में ये कागज का छोटा सा टुकड़ा इसे थमा दिया, जिसने इसकी जात की धज्जियां बखेर दी थीं, जिसने इसे शदीद गम और सदमे की अमीक वादियों में धकेल दिया था और सिर्फ एक ही पिल में इसकी जुगनू जैसी आरजुएं तितली की मानिंद रंग बरंगी ख्वाहिशात, वो सुनहरे ख्वाब और रुपहले अरमान जो वो अपने पलों में बांध कर लाई थी, राख का ढेर बन गए। ये पुर्जा नहीं आग का ऐसा गोला था जिसने इसकी रूह को पूरी तरह से झुलसा को रख दिया था, जिसने इसे जमीन पर पड़े इस सूखे पते की मानिंद हकीर कर दिया था जो लोगों के कदमों तले आकर रेजा रेजा हो जाता है। रूह तो उसकी रेजा रेजा हो ही गई थी, अब वो इस जिस्म को कैसे बचाएगी? वो बखूबी जानती थी कि एक तलाक अख्तह लड़की को मुआशरे में मौजूद जहरीले नाग कैसे कदम कदम पर डसने की कोशिश करते हैं। एक तलाक याफ्ता लड़की लड़की नहीं रहती बल्कि एक इंतहाई तरहम आमेज चीज बन जाती है जिससे हर कोई बनावटी हमदर्दी जताकर अपने मुफाद पूरे करने की कोशिश करता है। आह आज़र मुक।
तुमने मेरे किस गुनाह किया इतनी भयानक सजा दी है कि मेरी हस्ती मिट्टी भी हो जाएगी, लेकिन यह सजा खत्म नहीं होगी। मजगान जो रात भर आजर के कमरे में न आने की वजह से अजीब किस्म के खौफ व खदशात में घर गई थी, वही खौफ व खदशात हकीकत का पैराहन पहने इसका मजाक उड़ा रहे थे। दुख की तुंद व तेज लहर ने इसके वजूद को पूरी तरह से लपेट में ले लिया। वो बेतहाशा रो दी। आजर मुक इसे फूट फूट के रोता देखकर एक लम्हे को नादिम सा हुआ, लेकिन अगले ही पिल इंतकाम और बदले की आग तेजी से भड़क उठी, जिसे मिशगान के आंसू भी बुझाने में नाकाम रहे। हाँ, ऐसे ही वो भी तो रोई थी अपनी बर्बादी पर। कितनी बेबसी थी इसकी आंखों में, कितनी बेचारगी थी इसकी सिसकियों में, कितना अजियत नाक कर्ब था उसके चेहरे पर, जैसे वो जान कनी के आलम से गुजर रही हो। आजर मुख खुद फरामोशी के आलम में बोलता चला गया। मिशगान ने बेहद चौंक कर सर उठाया। आज मेरा इंतकाम पूरा हो गया मिशगान हैदर, जिसकी आग में मैं पूरे दो साल से जल रहा था। मेरा दिल सुलगता हुआ अंगारा बन गया था, लेकिन आज आज मैं पुरसुकून हो गया। वो सरशारी से बोला, कौन वो आजर मुक, कौन वो जिसका इंतकाम तुमने मुझसे इतना भयानक लिया? आखिर क्या बिगाड़ा था मैंने इसका, जिसके जवाब में तुमने मुझे सिर्फ एक रात बाद ही तलाक। वो हजियानी अंदाज में बोलते बोलते चुप हो गई। आंसुओं का गोला गोया हल्क में फंसा गया। शुक्र करो मिशगान हैदर, मैंने तुम्हारे साथ कुछ रियायत बरती है, बल्कि काफी रियायत बरती है, क्योंकि मैं कामरान हैदर की तरह इतना रजील और बदकार आदमी नहीं हूं। अगर ऐसा होता तो तुम्हारे साथ इतना बुरा सलूक करता कि तुम्हारे खानदान की सात नस्लें भी इसे फरामोश नहीं कर पाती। वो तनफ़ुर आमेज लहजे में इंतहाई रऊनत से हुंकारा भरते हुए बोला। इसके सुर्ख आंखों में गोया शोले लपक रहे थे। कामरान भैया। इसका वजूद जैसे जलजलों की जद में आ गया। तुम तुम्हारी कामरान भैया से क्या दुश्मनी थी जिसका तावान तुमने मेरी हस्ती की धज्जियां आड़ा के वसूल किया? मिशगान हैरत के समंदर से बमशल खुद को निकाल कर बोली। कामरान हैदर जो मिशगान का सगा भाई था, जो दो साल पहले ही अपनी खालाजाद रोमा से शादी करके ऑस्ट्रेलिया जा बसा था, आखिर इसने ऐसा क्या किया जिसका इंतकाम आजर मलिक ने मुझसे लिया? मिशगान के दिमाग में यह सवाल बुरे तरह चकराने लगा। आजर प्लीज मुझे बताओ, भैया ने ऐसा क्या किया था जिसके बदले में तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी? वो इंतहाई बेचैनी और बेकरारी के आलम में बोलते बोलते फिर से रो दी। ओनह।
मैं चाहता तो कामरान को जान से मार कर भी अपना इंतकाम पूरा कर लेता, लेकिन जो सजा मैंने इसे तुम्हारे जरिए दी है वो इसे कभी सुकून से नहीं रहने देगी, और यही मैं चाहता हूं कि इसे कब्र में भी सुकून ना मिले। वो जहर खंद लहजे में बोलता हुआ मिजगान को इंतहाई सफाक लगा। तुम्हारे भाई ने दो साल पहले अपनी क्लास फेलो निशात की जिंदगी बर्बाद कर दी। इसे मोहब्बत के पुरफरेब जाल में फंसा कर इससे जिंदा रहने का हक तक छीन लिया और खुद अपनी खालाजात से शादी करके ऑस्ट्रेलिया भाग गया। मिशगान को यूं लगा जैसे किसी ने इसके जिस्म पर बम बांध कर उसके वजूद को आड़ा दिया हो। वो कमीना मेरी बहन को जिल्लत और रुसवाई के अंधेरों में धकेल कर खुद जिंदगी की रोशनियों और अनाइयों की तरफ पलट गया और मेरी मासूम बहन निशात ने बदनामी के खौफ से खुदकुशी। बोलते बोलते आजर की आवाज भरा गई। और मेरी मां जो हम दोनों को देख देख कर जीती थी, इस सदमे से वो भी। आजर के कर्ब आमेज लहजे में कितने ही आंसू और सिसकियां पोशीदा थीं। इस समय वो मिशगान को बहुत बिखरा बिखरा सा लगा। और तुमने आजर मुक इस निशाक का बदला लेने के लिए एक दूसरी निशाक की जात का, इसकी पुरगुरूर हस्ती का शीशा इतनी ताकत से तोड़ा कि जिसकी किरचियां दूर दूर तक बखर गईं, लेकिन तुम्हारा शुक्रिया आजर मुक के तुमने मेरी इज्जत के आबगीने पर कीचड़ का कोई छींटा नहीं मारा। वो आबगीना हुनूज शफाफ व चमकदार है, लेकिन इस बात का यकीन कौन करेगा। वो दुख और बेबसी से सोचे गई। तुम्हारे इस जलील भाई ने मिजगान हैदर आजर की धाड़ इसे यकलख्त हाल की दुनिया में ले आई। मिजगान इसे सहम कर देखने लगी। तुम्हारे भाई ने हमारे हंसते बसते घर को जो खुशियों का गहवारा था कब्रिस्तान बना दिया। हमारी पुरबहार जिंदगी में हमेशा के लिए खिजा के मौसम को ठहरा दिया। और मेरी मासूम बहन निशात जो ख्वाहिशों और ख्वाबों के झूले में झूला करती थी, इसे लहद की अंधेरी गोद में सुला दिया। वो हजियानी अंदाज में मिशगान के कंधे झंझोड़ते हुए बोले गया। फिर यकदम इंतहाई नफरत के आलम में इसे दरवाजे की तरफ धकेला। निकल जाओ अभी और इसी वक्त। मिशगान इस अचानक उफ्ताद पर संभल ना सकी और मुन्ह के बिल जमीन पर गिरी। आजर मुट्ठियां भयंचे अपने इश्तियाल पर कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। मिशगान जल्दी से घबरा कर उठी। इस वक्त वो बिल्कुल वहशी जानवर लग रहा था और जानवर का कोई भरोसा नहीं कि वो किस वक्त किया कर डाले, और जब इंसान वहशी बन जाए तो फिर दरिंदे से भी ज्यादा खतरनाक हो जाता है। जाओ मिशगान बीबी जाओ, सबको अपनी पाकदामनी का यकीन दिलाओ। अब बड़िए खानदान को बताओ कि तुम एक रात की उनछुई दुल्हन हो, और हां, अपने भैया से कह देना कि निकाह के कागज के एवज आजर मलिक ने तुम्हें एक रात के लिए खरीदा था। मिशगान ने अपना हिनाई हाथ अपने होंठों पर सख्ती से जमाते हुए अपनी चीखों का बमुश्किल गला गेविंटा। आंखों से सेल रवां था।
वैसे मैं इस लाइसेंस का फायदा रात को बखूबी अल्फाटे सकता था, लेकिन वो इंतहाई बेबाकी से बोला। मिशगान बुरी तरह कांप गई। लेकिन माई डार्लिंग माई लोफरहीन ने मुझे अपनी किस्म देकर रोका। अचानक धड़ की आवाज से दरवाजा खुला और एक इंतहाई खूबसूरत सी लड़की नखवत से नाक चढ़ाए पेशानी पर लातादाद शिकने सजाए अंदर आई। आजर, तुमने इसे अभी तक फारिग नहीं किया? वो रौनक भरे लहजे में तनक कर बोली। बस डार्लिंग, वो लगावट आमेज लहजे में बोला। अब यहां खड़े रहने का कोई फायदा नहीं था। रुसवाइयां खुद उसके पास आकर उसके गिले लग गई थीं। जिल्लत से इसका दामन पुर हो चुका था। तौहीन व इहानत की तमाम सुइयां इसके पूरे जिस्म में पैवस्त हो चुकी थीं। वो चुपचाप तलाक नामा हाथ में लिए बाहर आ गई, जहां आजर का ड्राइवर उसका मुंतजिर था। अरे लड़कियों, जल्दी करो, मिशगान का, का नाश्ता लेट हो रहा है, वो बेचारी हमारा इंतजार कर रही होगी। मिसिज हैदर जल्दी जल्दी सब लड़कियों से मिशगान के नाश्ते के लिए लवाजमात तैयार करवा रही थीं। आज मेरी गुड़िया अपने ससुराल में पहली बार नाश्ता करेगी, लिहाजा किसी चीज की कमी नहीं होनी चाहिए। कल रात ही तो उनकी नन्ही गुड़िया अपने पिया के संग दूसरा जहां आबाद करने चली गई थी और सिर्फ एक ही रात में वो उनका आंगन सावना कर गई थी। मिसिज हैदर ने हैदर साहिब के इंतकाल के बाद अपने तीनों बच्चों को बहुत मेहनत और शफकत से पाला था। दस साल पहले हैदर साहिब अचानक हरकत कल्ब बंद हो जाने के बाइस अदम को सुधार गए थे। इस वक्त मेहरान हैदर अपनी तालीम से फारिग हो चुके थे, जबकि कामरान हैदर मैट्रिक का स्टूडेंट था और मिशगान छठी जमात में थी। हैदर साहिब अपना चलता हुआ लेदर का बिजनेस छोड़कर मरे थे, जिसको मेहरान हैदर ने इंतहाई खुश असलूबी से संभाल लिया था। मिसिज हैदर ने अपने शौहर की जिंदगी में ही मेहरान हैदर की शादी अपनी भांजी उज़मा से कर दी थी, जो काफी तेज तर्रार और चालाक थी। सास और अपनी छोटी नंद इसे हमेशा तिनके की मानिंद आंखों में खटकती थी, जबकि मिसिज हैदर का सुलूक अपनी बहू के साथ शफकत आमेज था। उज़मा बेगम फी अलहाल मसलहत और खामोशी की चादर ओढ़े हुए थीं, क्योंकि उज़मा के बाप महबूब मिर्जा ने मेहरान हैदर के सरप्रस्त बनकर उसके बिजनेस में अपना काफी कंट्रोल रखा हुआ था। उज़मा से छूटी रोमा भी खासी मक्कार था। न जाने कब उसने कामरान हैदर को अपनी जुल्फ के शिकंजे में जकड़ लिया था। मिसिज हैदर को कोई एतराज नहीं था, लिहाजा दोनों को मंगनी के बंधन में बांध दिया था। इस रिश्ते से उज़मा बेगम बहुत खुश थी, क्योंकि इस तरह घर में पूरा होल्ड सिर्फ उनका हो जाएगा। रोमा और कामरान दो साल पहले शादी करके ऑस्ट्रेलिया चले गए थे। मेहरान हैदर की एक बेटी अबीर और बेटा उमैर था।
जबकि रोमा और कामरान फी अलहाल इस इल्लत में पड़ना नहीं चाहते थे। न जाने मिसेज हैदर की तरबियत में क्या कमी रह गई थी कि कामरान हैदर ऐसे लड़कों की सोहबत में बैठने लगा था जिनका मशगला मासूम और भोली भाली लड़कियों को मोहब्बत के पुरफरेब जाल में फंसा कर अपना मकसद पूरा करना था। कुछ कामरान हैदर भी फितरतना दिल फेंक और रंगीन मिजाज किस्म का लड़का था। यूनिवर्सिटी में इसे निशाक जैसी मासूम और पुरकशिश लड़की टकरा गई। हालांकि कामरान रोमा से मंसूब था, लेकिन बाहर की लड़कियों के हसन और निस्वानी कशिश से फ़ायदा उठाना इसे बुरा नहीं लगता था। जबकि निशाक सचमुच कामरान जैसे आवारा सिफत भनवरे से मोहब्बत कर बैठी और कामरान हैदर ने इसकी आंखों में मोहब्बत और चाहत की खुशनुमा पट्टी बांध कर उसका सब कुछ छीन लिया। जब निशाक ने शादी पर जोर दिया तो उसने रास्ता बदलने में एक लम्हा नहीं लगाया। अब निशाक की कशिश भी कामरान के लिए ख़त्म हो चुकी थी। बाहर जाने के लिए वो काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहा था। निशाक से जान छुड़ाने के लिए वो रोमा से शादी करके ऑस्ट्रेलिया भाग गया और वहां की रंगीनियों में रोमा के साथ खोकर निशाक को बिल्कुल फरामोश कर गया और आज वो दो साल बाद अपनी प्यारी सी बहन के शादी में पाकिस्तान आया था, जिसकी ग्रेजुएशन करते ही झटपट शादी तय हो गई थी आजर मुक के साथ, जो बहुत बड़े बिजनेस का मालिक था। बिजनेस के सिलसिले में ही वो मेहरान हैदर से मिला। मेहरान हैदर आजर से काफी मुतासिर हुआ था। आजर मुक दो तीन बार घर भी आया और वही मिजगान को देखकर उसने अपना रिश्ता पेश कर दिया, जिसे मेहरान हैदर ने फौरन कबूल कर लिया और आजर मुक निशाक का भाई था, जो कामरान हैदर से बदला लेने आया था। इन दिनों जब निशाक के साथ ये हादसा हुआ लंदन में मुकीम था। बहन पर गुजरने वाले सानिहा का पता चला तो भागकर पाकिस्तान आया। मारे नदामत और शर्म के निशाक भाई के सामने भी नहीं आई। वो खुद ही इसके कमरे में गया। मिसेज मलिक ने इसे कामरान हैदर के बारे में सब कुछ बता दिया था जो उन्होंने निशाक से पूछा था। इसे निशाक पर इस बात का गुस्सा था कि वो क्यों कामरान हैदर के फरेब में आ गई, लेकिन इसकी उजाड़ सूरत और आंखों में वीरानी देखकर वो अपना गुस्सा भूल गया और इसे गिले लगाकर बच्चों की तरह रो दिया। और फिर इसी रात निशाक ने ब्लेड से अपने हाथ की नस काट डाली और हमेशा के लिए खुद को लंबी नींद सुला दिया। वो जो नींद की इतनी कच्ची थी कि जरा सी आहट पर चौंक कर उठ जाती थी। मरने के बाद भी इसके मासूम चेहरे पर दुख व इज़महलाल के रंग और इज़्तिराब का अक्स नुमाया था। आजर को ऐसा लग रहा था कि सख्ती से भिनची हुई जिंदगी से महरूम मुर्दा आंखों में अभी भी आंसू मौजूद हैं। इन साकित व सामित होंठों पर बहुत सी आहें और सिसकियां बाहर निकलने को मचल रही थीं। आजर मुक इंतकाम व इश्तियाल की जद में आकर कामरान हैदर को शूट ही कर देता, लेकिन निशाक के सदमे में मिसेज मुक को सख्त हार्ट अटैक हुआ। डॉक्टरों ने ऑपरेशन का बताया तो यूं वो अपना इंतकाम फी फौर एक तरफ रखकर मां की तीमारदारी में लग गया। वो उन्हें लंदन अपने साथ ले आया। मिसेज मुक का ऑपरेशन तो हो गया, लेकिन उनकी सेहत दिन ब दिन गिरती चली गई और एक दिन खुद भी निशाक के पास चली गईं।
इन दो सालों में आज़र ने काफ़ी ठंडे दिमाग से कामरान से बदला लेने का सोचा और फिर इसे ये रास्ता सबसे बेहतरीन नजर आया कि कामरान हैदर को इसी की बहन के जरिए ऐसी सजा दी जाए कि मौत के बाद भी इसे सुकून ना मिल सके। और वो जो सोचे समझे प्लान के तहत इस घर में आया था, आज इसका प्लान इंतहाई कामयाबी से दोचार हुआ था। Hello Kamran Haider speaking. Kamran मसरूफ से अंदाज में बोला। हेलो कामरान में आज़र मुक। मोबाइल सेल से आज़र मुक की इंतहाई सर्द सी आवाज उभरी। ओ आज़र, बस हम निकलने ही वाले हैं। कामरान खुशदिली से बोला। इसकी जरूरत नहीं है, वो खुद ही आ रही है। आज़र की आवाज में चट्टानों से सख्ती कामरान ने साफ महसूस की। क्यों आज़र, कोई प्रॉब्लम हो गई है? कामरान यकदम खदशात में घर कर घबराए हुए अंदाज में बोला। मैंने तुम्हें सिर्फ ये बताने के लिए फोन किया है मिस्टर कामरान हैदर के जो जुल्म तुमने दो साल पहले एक मासूम लड़की पर किया था, आज इसके भाई ने इसका इंतकाम ले लिया है। आज़र की आवाज इतनी सर्द और बर्फीली थी कि कामरान को अपना खून रगों में जमता हुआ महसूस हुआ। मैं वापस जा रहा हूं, लेकिन तुम्हारी तरह भाग कर नहीं। मैं चाहता तो तुम्हारे घर खुद भी आ सकता था और तुम्हारा मस्ख चेहरा सबसे के सामने बेनकाब भी कर सकता था, लेकिन फिर सोचा कि मिजगान ये काम बखूबी कर सकती है। आज़र, ये तुम क्या कह रहे हो? कामरान भौंचक्का सा आज़र से इस्तफसार कर रहा था। ओ तो इतनी जल्दी भूल गए निशात मुक को। कामरान की समात पर जैसे खोलता हुआ सीसा आ पड़ा। कामरान के बेजान हाथों से मोबाइल छूट गया और दूसरी तरफ आज़र ने गहरी तमानियत महसूस करते हुए लाइन डिस्कनेक्ट कर दी। कामरान टूटी हुई शाख की मानिंद कालीन पर ढह गया। आंखों के पर्दे पर बार बार निशाक और मिजगान का चेहरा घूमने लगा। इसने हैदर हाउस के गेट के अंदर लरसते पैरों से कदम रखा, जहां अभी तक बरकी कुमकुमों की जेलर लटकी हुई थी। बड़े से लान के चारों तरफ डेकोरेशन की कुर्सियां उल्टी सीधी पड़ी हुई थीं। सुर्ख रविश पर जाबजा गुलाब के बासी फूल मसले हुए पड़े थे। मिशगान को इन पत्तियों पर अपना गुमान हुआ। वो अपने डोलते वजूद को जैसे तैसे घसीटती हुई अंदर लाउंज तक आई, जहां एक अफरा तफरी का आलम था। अरे मिशगान को गुलाब जामुन बहुत पसंद है, वो याद से सामान में रखो। मिशगान को अपनी उम्मी की खुशी और सरशारी में डूबी हुई आवाज आई, जो बेटी के सुहागन होने की बेपाया मसर्रत और इत्मीनान में अपनी तमाम बीमारियों को भुलाए काम में जती हुई थी। उन्हें काफी अरसे से शुगर और ब्लड प्रेशर की शिकायत थी। अरे याद आया आंटी, मिशगान की चचाजाद बहन राहिला की आवाज आई। मिशगान को हम बात करते करते ज्यों ही इसकी नजर दाखिली दरवाजे की तरफ पड़ी, यकदम जुबान के आगे ब्रेक लग गया। कोरे दबकी के काम का दीदा जेब सुर्ख अरूसी शरारा पहने वो बिलाशुबा मिजगान थी, जिसके चेहरे पर कोई इंतहाई तकलीफ दे कहानी रकम थी। सिर्फ एक ही रात में उजड़ी उजड़ी मिजगान इस बाग की मानिंद लग रही थी जो एक दिन पहले खूब सर सब्ज़ फूलदार था, लेकिन दूसरे ही दिन ऐसी जर्द आंधी की लपेट में आ गया जिसने इस बाग को तहस नहस कर के आजा और वीरान कब्रिस्तान में तब्दील कर दिया। राहिला को हवन्नक बना देखकर रोमा और उज़्मा बेगम ने इसकी निगाहों के ताकुब में नजरें दौड़ाएं तो उनका हाल भी राहिला से मुख्तलिफ न हुआ। अरे भाई, ये तुम लोग सब अचानक खामोश क्यों हो गए? मिसेस हैदर हैरत से बोले। मिशगान, तुम ऐसे कैसे आ गईं? सबसे पहले उज़्मा भाभी ने ही अपने आप को संभालते हुए मिसेस हैदर की बात को नजरअंदाज करते हुए कहा। मिशगान। मिसेस हैदर बिजली की सूरत से पीछे पलटी और दरवाजे के फ्रेम में तस्वीर की मानिंद साकित व सामित खड़ी मिजगान को देखा जो इस वक्त ऐसी बेजान और खस्ता हाल तस्वीर लग रही थी जिसके तमाम रंग अलिफार चुके थे। उम्मी। मिशगान माँ की सूरत देखकर बखर गई और गोली की तेजी से माँ से आकर लिपट गई। उम्मी उम्मी। मिशगान की जुबान इस लफ्ज से आगे ना बढ़ सकी। आंसुओं का सैलाब बंद तोड़कर तेजी से आंखों के रस्ते बह रहा था। तमाम हाजरीन पर जैसे सकता सा तारी हो गया, गोया किसी ने जादू की छड़ी से उन्हें पत्थर का बुत बना दिया हो। उज़्मा और रोमा ने बड़ी मुश्किल से दोनों को अलहदा किया और जबरदस्ती पानी पिलाया। मिशगान, मेरी बच्ची, क्या हुआ है? मिसेस हैदर इंतहाई बदहवासी के आलम में बोले तो मिशगान ने चुपचाप वो कागज मिसेस हैदर की तरफ बढ़ा दिया जिसे उन्होंने बड़ी बेताबी से थामा था। चंद सानी फटी फटी निगाहों से वो अपनी बच्ची के नसीब की इस सियाही को देखती रही और फिर अगले ही लम्हे सोफे पर दूसरी जानिब लुढ़क गईं। उम्मी। मिशगान बेतहाशा चिल्लाते हुए मां की तरफ झुकी, मगर उनकी रूह कफस उंसरी से परवाज कर चुकी थी। चाचा, बेचारी को शादी की अगली ही सुबह तलाक हो गई। न जाने ऐसी क्या बात हुई कि लड़के ने सुबह ही सुबह इसे तलाक नामा थमा कर अपने घर से निकाल बाहर किया। अब भला एक रात की ब्याही तलाक याफ्ता को कौन पूछेगा? सोइम के दिन खानदान और मोहल्ले की औरतें बज़ाहिर अफसोस करते हुए पस पर्दा इस पर तंस और तमस्खुर के तीर बरसा रही थीं। अरे बहन, तुम नहीं जानती आजकल की लड़कियां कितनी बेबाक और बेशर्म हो गई हैं कि लड़के भी उनसे पनाह मांगते हैं। एक औरत ने अपने कानों को हाथ लगाते हुए रायजनी की। हाँ बहन, कहती तो तुम ठीक हो, अब न जाने ऐसी क्या बात हुई कि लड़के ने सुबह ही। एक कोने में आंसू बहाती मिशगान मजीद ना सुन सकी और वहां से तकरीबन भागती हुई अपने कमरे में आ गई। उम्मी, अब क्यों चली गई मुझे ऐसे लोगों के दरमियान छोड़ के जो मुझे जहर में बुझे अल्फाज के तीरों से छलनी करते रहेंगे, रोज मेरे किरदार के बखिए उधेड़ गे, मेरी जात की धज्जियां बखेरेंगे। वो बेतहाशा रंज व अलम में डूबी गिरिया उजारी कर रही थी। लेकिन उम्मी एक तरह से अच्छा ही हुआ, अब भला ये कैसे देख पाती कि आपकी लाडली बेटी के किरदार पर कैसे कीचड़ उछाली जा रही है। वो खुद से बोलती चली गई। मुआ दरवाजे पर दस्तक देकर कोई अंदर आया। मिशगान ने सर अलिफाटे कर देखा, कामरान हैदर निढाल निढाल सा मुजहमल अंदाज में अंदर आ रहा था। अचानक मिशगान के अंदर नफरत का लावा फूट पड़ा। भैया चले जाओ तुम मेरी आंखों के सामने से, तुम्हें देखकर मुझे खुद से घन आने लगी है कि मैं तुम जैसे घटिया इंसान की बहन हूं। तुम सिर्फ निशाक के कातिल नहीं बल्कि तुम सब के कातिल हो। निशाक को बर्बाद करते वक्त तुम्हें अपनी बहन का ख्याल क्यों नहीं आया? बोलो भैया। मिशगान फूट फूट कर रोए गई। कामरान नदामत से चावर अंदाज में इसके करीब दोजानू होकर बैठ गया। प्लीज मिशगान मुझे मुआफ कर दो, आज मेरी वजह से तुम्हारी ये हालत। इतना कहकर वो खामोश हो गया। आंखें शिद्दत ज़ब्त से सुर्ख हो रही थीं। ओनह, आप मुआफी मुझसे क्यों मांग रहे हैं? मुआफी तो इस लड़की से मांग गए भैया जिसे जीने की आरज़ू थी, जिसके ख्वाब व आरज़ुएं इसकी जिंदगी थे, जिनका अपने इंतहाई सफाकी से खून कर दिया। वो भला अपने ख्वाबों अकुर आरज़ुओं के बना जिंदा कैसे रह सकती थी और खुद ही मौत को गिले लगा बैठी। जाएं भैया, पहले इससे मुआफी मांगिए। मिशगान ज़ारो कतार रोए गई। कामरान नदामत और शर्मिंदगी के समंदर में डूब उभर रहा था। काफी देर तक कमरे में खामोशी छाई रही। सिर्फ मिशगान की दबी दबी सिसकियों की घटी घटी आवाजें कमरे के माहौल को वहशत ज़दा बना रही थीं। मिशगान, मुझे तुमसे एक इल्तिजा करनी है। कामरान अपनी तमाम तर हिम्मतें जमा करके धीरे से बोला। वो जो बात मिशगान से कहने आया था इसे करने की इसे हिम्मत ही नहीं हो रही थी। मिशगान ने चौंक कर अपना सर घुटनों से अलिफाटे कर इसे इस्तफहामिया निगाहों से देखा। मिशगान प्लीज तुम इस बात का जिक्र रोमा और भैया से मत करना। कामरान ने अटक अटक कर जुमला मुकम्मल किया। मिशगान ने इसे इंतहाई तासुफ से देखा जो इसे इस वक्त खुदगर्जी के ऊंचे मीनार पर बैठा नजर आया। कामरान मजीद शर्मिंदा हो गया। देखो मिशगान, इस तरह सिर्फ मेरा ही घर नहीं बल्कि भैया का घर भी बर्बाद हो जाएगा। उज़्मा भाभी भला रोमा पर यह जुल्म होता देख सकेंगी। कामरान इसे रसानियत से समझाते हुए बोला। मिशगान ने गहरी सांस लेकर सर दीवार से टका दिया। ठीक ही तो कह रहे हैं भैया, मैं तो बर्बाद हो ही गई हूं, अब अपने दोनों भाइयों का घर क्यों तबाह कर दूं? नहीं, मैं भैया की तरह खुद गरज नहीं हो सकती और वैसे भी सदियों से बहनें ही अपने भाइयों की खुशियों पर कुर्बान होती आई है।
मैं इनसे मुख्तलिफ तो नहीं हूं, वो दिल में सोचे गई। ठीक है भैया, मैं किसी से कुछ नहीं कहूंगी, आप बेफिक्र रहें। इतना कहकर वो तेजी से अलिफाटे कर बाथरूम में घुस गई। वो इस वक्त कामरान हैदर की शक्ल देखने की मजीद हिम्मत कर नहीं पा रही थी, जिसने एक मासूम और भोली भाली लड़की की जिंदगी के साथ इतना बड़ा धोखा किया कि इस बेचारी को मौत की गोद में पनाह लेनी पड़ी। जिंदगी का पहिया किसी के जाने से रुकता नहीं, ये अपनी मखसूस रफ्तार से चलता रहता है और इंसानों को इस पहिए के साथ ही कदम मिलाकर चलना पड़ता है। मिसेज हैदर को गुजरे हुए दो महीने हो चुके थे। मिशगान के दिल का जख्म गो के ताज़ा था, लेकिन फिर भी जीना तो हर सूरत में था। चाहे रूह जख्मों से छलनी हो और दिल पर गमों के पहाड़ टूटे हों, लेकिन ये सांसें तो फिर भी चलती रहती है। मिशगान जिंदगी गुजारने के लिए सांसें तो ले रही थी, लेकिन वजूद कब्रिस्तान हो चुका था, जहां इसकी आरज़ुएं, इसके अरमान दफन थे और कुछ नौजाइदा ख्वाब भी इस खंडर वजूद के किसी कोने में पड़े पड़े अपनी मौत अब मर चुके थे। पिछले महीने रोमा और कामरान भी ऑस्ट्रेलिया फलाई कर गए थे। अब घर में सिर्फ और सिर्फ उज़्मा बेगम की राजधानी थी। वही घर के सियाह और सफ़ेद की मालिक थी। मेहरान हैदर जो पहले ही संजीदा और खुश्क मिजाज थे, मिशगान के साथ इस हादसे के बाद इंतहाई बदमिजाज और रूखे हो गए थे। दीगर लोगों की तरह उन्हें भी वही कसूरवार नजर आती थी। मिशगान ने कामरान हैदर से अपनी कही हुई बात निभाने और किसी को भी अपनी तलाक की वजह नहीं बताई। हालांकि उज़्मा भाभी और रोमा पूछ पूछ कर थक गईं, लेकिन इसकी चुप न टूटी। जाते समय रोमा इससे सख्त खफा होकर गई थी। उज़्मा भाभी ने भी काफी नाक चढ़ाई थी और दरपर्दा ऐसी बातें सुनाई थीं कि वो मारे शर्म के किट सी गई थी। उज़्मा बेगम को अज़ल से ही मिशगान और मिसेज हैदर से बीर था। मिसेज हैदर का कांटा तो साफ हो गया था, लेकिन मिशगान का रोड़ा उनके पैरों पर आ गया था, जिसे वो अपनी ठोकर से बहुत दूर फेंक देना चाहती थी। मिशगान को उन हादसात के बाद से ऐसी चुप लगी थी कि लब अल्फाज अदा करना जैसे भूल गए थे। मेहरान हैदर के बिजनेस टूर पर जर्मनी चले जाने के बाद तो गोया उज़्मा बेगम को मैदान साफ मिल गया। वो बाकायदा ताने तशनी पर उतर आए। मिशगान की रुसवाइयां घर से बाहर पहुंचाने में उन्होंने बहुत नुमायां किरदार अदा किया। कुछ दिन से मिशगान की तबीयत निढाल सी थी। कम खाने और कम सोने से इसकी तबीयत खराब हो गई। एक दिन यूं ही इसे उबकाई आ गई। वॉशरूम से वो मुजमहिल सी बाहर निकली तो कमरे में मौजूद उज़्मा ने टटोलती निगाहों से इसके सरापे का जायजा लिया कि मिशगान उनकी निगाहों का मफहूम समझकर किट सी गई। उन्हें एक दिन की शादी का समर। अल्फाफ अल्फाज थे आ नुकीले पत्थर जो धड़ाधड़ उसके वजूद पर गिरे थे। भाभी। इंतहाई मुताजिब निगाहों से मिशगान ने उज़्मा बेगम को देखा। ऐसी कौन सी बात कह दी जो तुम्हारी आंखें बाहर को उबल आएं? उज़्मा बेगम तनफ्फुर से बोले, भाभी प्लीज।
मिशगान के सब्र और ज़ब्त की दीवारें बुरी तरह ढहसे गईं। वो तेज आवाज में बोली, ऐसा कुछ नहीं हुआ था भाभी, प्लीज अब मेरा यकीन करें, उन्होंने मुझे छुआ तक नहीं। कहते कहते इसकी आवाज बिल्कुल मध्यम हो गई। उज़्मा भाभी इस्तिहज़ाए अंदाज में जोर से कहकहा लगाकर हंसी। उनकी आंखों की चुभन मिशगान को किसी नोकदार मेखों की मानिंद लगी जो उसकी रूह में शिगाफ डाल रही थी। ये ड्रामे किसी और के साथ करना मिशगान बीबी, तुम्हारी खामोशी ही तुम्हारे गुनाह का एतराफ़ है, और शायद इसी गुनाह की वजह से आज़र ने तुम्हें शादी की दूसरी सुबह ही तलाक दे दी। अल्फाफ मिशगान ने बेइख्तियार अपने कानों पर हाथ रख दिए। उज़्मा भाभी के अल्फाज उसकी समात को मफलूज कर गए। मामा शमसा मामी आई है। इसी दम अबीर अंदर दाखिल हुई। मिशगान बिस्तर पर ढह गई और उज़्मा बेगम हना कहकर कमरे से निकल गई। अबीर को मिशगान की दिगरगों हालत देखकर बहुत दुख हुआ, लेकिन मां के डर से वो सिर्फ दिल में दुखी होने के और कुछ नहीं कर सकती थी। मजबूरना वो भी मां के पीछे चल पड़ी। मिशगान का पूरा जिस्म ऐसे कांप रहा था जैसे सख्त सर्दी में बर्फ का पिघला हुआ पानी उसके वजूद में डाल दिया हो। सिर्फ दो माह के अंदर अंदर मेरी जिंदगी की काया ही पलट गई। पहले ये जिंदगी मेरे लिए फूलों की तरह हुसैन और मसहूर कुन थी, ख्वाब की तरह सहर अंगेज और रंगीन थी। अब यही जिंदगी यकलख्त खारदार कांटों, जलते सहराओं और अमावस की रातों की मानिंद महज अंधेरा क्यों बन गई? ए मेरे मालिक, मुझे मेरी इस्तिताअत से ज्यादा मत आजमा, वगरना मैं जी नहीं पाऊंगी, मैं मर जाऊंगी। वो खुद फरामोशी के आलम में बोलती गई। उज़्मा बेगम ने मिशगान का हर तरह से नातिका बंद कर रखा था। खानदान वाले जो उसकी तलाक का सुनकर पहले ही इससे पहलू तिही करने लगे थे। मजीद रही सही कसर भाभी ने इसकी बुराइयां करके पूरी कर दी थी। कोई भी मिशगान से मिलना पसंद नहीं करता। अबीर और उमैर को अपनी फूफो से मिलने की कतना इजाजत न थी। मेहरान हैदर जर्मनी से वापस आए तो उज़्मा बेगम ने उन्हें भी मिशगान की तरफ से खूब मुतनफ़िर कर दिया। अलबत्ता कामरान हैदर का कभी कभार फोन आ जाता, वो मिशगान के लिए काफी परेशान रहता था। लेकिन रोमा भी उज़्मा बेगम की पर तो थी, भला कामरान की मिशगान पर तवज्जो कैसे बर्दाश्त करती। इसने कामरान की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करने का इंतजाम कर लिया। आजकल वो तख्लीक के मराहिल से गुजर रही थी। कामरान बेहद खुश था और रोमा ने इस मौका से फायदा उठाकर इसे खूब अच्छी तरह से अपनी मुट्ठी में लिया हुआ था। इस बार मेहरान हैदर बिजनेस टूर पर फारिन ममालिक गए तो उज़्मा बेगम मजीद खिलकर सामने आ गईं। मिशगान शशदर रह गई कि उज़्मा बेगम ने कितने अरसे से अपने चेहरे पर मास्क लगाकर अपना मकरूह चेहरा पोशीदा रखा हुआ था।
इस दिन तो वो मारे शर्म और खिजालत के ज़मीन में गुड़ गई जब वो खाने की मेज़ पर आकर बैठी और उज़्मा बेगम ने माथे पर तेवरी चढ़ाकर नाक सुकेड़ते हुए कहा, मेहरान बेचारे अपनी बीवी और बच्चों की खातिर पैसा कमाने के लिए दुनिया भर की खाक छानते फिर रहे हैं और तलाक याफ्ता बहन साहिबा मुफ्त की रोटियां तोड़ रही है। नौइल्ला मिशगान के हल्क में फंस कर रह गया, जिसे इसने पानी से बमुश्किल निगला और कुर्सी धकेल कर भागकर अपने कमरे में चली गई। वो इतनी तेज तर्रार नहीं थी कि भाभी को मुंह तोड़ जवाब देती। मिसेस हैदर ने इन खतूत पर उसकी परवरिश नहीं की थी। उन्होंने तो इसे सब्र और कनात का दर्स दिया था और वो भी जैसे ज़ब्त व सब्र के पिल सिरात से गुजर रही थी और एक दिन तो गोया हद ही हो गई जब उज़्मा बेगम ने इसके कमरे में आकर कहा, मिशगान तुम ये कमरा खाली कर दो और अनिकिसी में शिफ्ट हो जाओ, मेरी फूफी दुबई से आ रही है, वो यहीं रहेंगी, शाम तक तुम ये कमरा छोड़ देना। वो आंधी की तरह आई और तूफान की तरह वापस चली गईं। मिशगान की जात को मजीद तिनका तिनका बखेर कर मिशगान बेविंचिका सी खड़ी रह गई। फिर न जाने क्या हुआ कि यकदम गुस्से और इश्तियाल की तेज लहर ऊद कर आई। वो जो इतने अरसे से चुपचाप सब बर्दाश्त कर रही थी, अपनी ये तौहीन इसे सख्त ग्रां गुजरी। इसने इंतहाई तैश के आलम में अपने कपड़े बैग में डाले, चंद एक ज़रूरत की चीजें लेकर वो इस कमरे पर तीन हर्फ भेजकर बाहर निकल आई। सामने ही उज़्मा बेगम इंतहाई कर्रोफर से खड़ी मुलाजिम को हिदायत दे रही थीं। वो तेज तेज कदमों से उनकी तरफ आई। भाभी अब मुझे इस कमरे से क्या निकालेंगी, मैं खुद ही वो कमरा छोड़कर जा रही हूं। आज से मेरा अब से और आपके इस घर से कोई नाता नहीं है। अब इस घर का पानी भी मेरे लिए हराम है। ये कहते कहते इसकी आवाज रुंध गई। आंसुओं ने यकदम उसकी आंखों पर हमला कर दिया। लेकिन लेकिन मैं ये घर छोड़कर नहीं जाऊंगी, वो बमुश्किल अपने आप को संभालते हुए बोली, वरना अब सब यही कहेंगी कि मिशगान किसी के साथ घर छोड़कर चली गई है। मिशगान अदब से बात करो। उज़्मा बेगम मिशगान की साफ गोई पर अंदर ही अंदर जिजबिज होकर इसे डपट कर बोले, ओनह अदब इस लफ्ज के हिज्जे से भी नावाकिफ हैं। अब वो दिल में बोली, फिर मजीद कुछ कहे बना अनी किसी की जानिब बढ़ गई। उज़्मा बेगम ने फातिहाना अंदाज में इसे जाते देखा। अनी किसी में जाते ही वो बिलक बिलक कर रोई। आज कितनी तन्हा रह गई थी वो कि कोई इसके आंसू भी पूंछने वाला ना था। इस वक्त मिशगान खुद तरसी का शिकार हो गई। खुद अपनी ही हालत पर इसे रहम आ रहा था।
जब रो रो कर थक गई तो खुद ही अपने आंसू पूंछ कर अपने आप को तसल्लियां दें और फिर तकी पर आंखें मूंद कर अपने आप को थपक थपक कर सुला दिया। मिशगान ने अपने पास जमा शदा रकम से जो तकरीबन हजार के करीब थी, इससे किचन का सामान लिया और वहीं अनी किसी के एक कोने पर छोटा सा किचन बना लिया। जिस दिन इसने अपने हाथ से खाना बनाकर खाया, इस दिन इसे बेहद तमानियत महसूस हुई। अब वो पूरी तगोदो से जाब की तलाश में सरगर्दा थी। ग्रेजुएशन के बाद इसने कई एक कंप्यूटर कोर्सेज कर रखे थे और इंग्लिश भी वो रवानी से बोल लिया करती थी। यही दो चीजें आजकल जॉब की डिमांड थीं। इसकी बेतहाशा कोशिशों से इसे एक जगह से इंटरव्यू कॉल आ गई। वो बहुत एतमाद के साथ इंटरव्यू दे आई और ठीक एक हफ्ते बाद इसकी कॉल आ गई कि इसे अपॉइंट कर लिया गया है। वो बहुत खुश थी कि इसे अपने पैरों पर खड़े होने का मौका मिल गया है। मिशगान ने सोच लिया था कि वो जिंदगी की सोबतें और मुश्किलात का जो कातिब तकदीर ने इसकी जिंदगी की किताब में रकम कर दी थी, उनका सामना बुजदिली से नहीं बल्कि हिम्मत और जुर्रत के साथ करेगी। वो मतलूबा जगह पर टाइम पर पहुंच गई। इसफर इंटरप्राइजेस का ये ऑफिस इंतहाई शानदार और खूबसूरत था। रशीद साहिब ने इसे तमाम काम समझा दिया था। ज़हीन तो वो शुरू से थी, फौरन काम समझ गई। तमाम स्टाफ कोऑपरेटिव था, सिवाय चौधरी के जो इसफर की पर्सनल सेक्रेटरी थी। अजीब नकचड़ी और मगरूर सी लड़की थी। इसे यहां काम करते हुए एक हफ्ता हो चुका था, लेकिन इसकी मुलाकात इस कंपनी के मालिक यानी इसफर अली खान से नहीं हुई थी। वो आजकल बिजनेस के सिलसिले में मुल्क से बाहर गया हुआ था। लिल का रवैया इसके साथ हुनूज वैसा ही था। आते जाते तंज के तीर फेंकना, इसे देखकर नखवत से मुंह फेर लेना इसका मामूल था। मिशगान अपनी जाब से काफी हद तक मुतमईन सी हो गई, लेकिन ये इत्मीनान महज आर्जी साबित हुआ। रशीद साहिब ने इस दिन मिशगान से अचानक ये सवाल कर डाला, मिस मिशगान अब तलाक याफ्ता है? कीबोर्ड पर तेजी से चलते हाथ यकदम यूं रुके जैसे तेज रफ्तार गाड़ी अचानक इमरजेंसी ब्रेक लगाने पर रुक जाती है। वो सुन सी बैठी रह गई। दरअसल कल अपने छठी कर ली थी तो मैंने आपके घर फोन किया था, आपकी भाभी ने बताया। चालीस पैंतालीस साल की पकी उम्र के रशीद साहिब, जिनके सर पर मौजूद चंद एक बाल बस रुखसती के मराहिल में ही थे, अपने लहजे में अफसोस और हमदर्दी समोते हुए कह रहे थे, अल्फाफ भाभी आप मुझे चीन से जिंदा नहीं रहने देंगी। वो दुख से सोचे गई। कल सुबह देर से आंख खिलने पर वो हड़बड़ा कर बिस्तर से उठी तो अचानक इसका पीर बुरी तरह रपट गया और पीर में सख्त मोच आ गई, जिसके कारण वो कल की छठी कर बैठी थी।
उनकी सहूलत इसके पास तो थी नहीं कि इत्तला कर देती। इसे गुमसम बैठा देखकर रशीद साहिब गोया हुए। चा चा मुझे बहुत अफसोस हुआ आपकी तलाक का सुन कर। आप कितनी कम उम्र और क्यूट सी हैं, इस उम्र में इतना बड़ा दुख बड़ा ही बदनसीब शख्स था जिसने अब जैसे हीरे को शादी की अगली सुबह ही। रशीद साहिब प्लीज मेरे ज़ाती मामलात में आपको दखल देने की कोई ज़रूरत नहीं। रशीद साहिब के कहे हुए जुमलों से वो अंदर ही अंदर बुरी तरह झुलस सी गई। रशीद साहिब इसके चेहरे पर बिरहमी की लहरें देखकर फी अलहाल खिसक गए। इसके बाद मिशगान से मजीद कोई काम ना हो सका। मिस मिशगान आपको सर बुला रहे हैं। वो अभी अपनी सीट पर आकर बैठी थी कि पीवन ने इसे बताया। ओ तो इसफर साहिब यानी के बास आ चुके हैं। वो थोड़ी सी नर्वस हो गई। इसने अभी तक अपने बास को देखा नहीं था। इसका इंटरव्यू भी इसफर अली खान के असिस्टेंट मुश्ताक आलम ने लिया था। वो अपने आप को मजबूत करती हुई इसफर अली खान के रूम में आई और आहिस्तगी से नाक किया। यस की आवाज पर वो धड़कते दिल के साथ अंदर आ गई। ब्लैक कलर के फुल सूट में ब्लैक ही टाई बांधे, हाथ में बेशकीमत घड़ी बांधे, जदीद तर्ज का मोबाइल कान पर लगाए वो गुफ्तगू करता मिजगान को हैरत से दो चार कर गया। वो तो समझ रही थी कि इसफर अली खान चालीस पचास साल की उम्र का कोई पक्का मर्द होगा, लेकिन यह तो बत्तीस पैंतीस साल का बेहद पुरकशिश और हैंडसम सा जवान था। गंदुमी रंग, कुशादा पेशानी, होंठों के ऊपर घनी मूंछें इसके वकार को मजीद बढ़ा रही थीं, जबकि गुलाबी होंठ तेजी से हरकत कर रहे थे। ठीक है, फिर कल मीटिंग सीट कर लीजिए। ये कहकर उसने मोबाइल ऑफ करके मिजगान को देखा। बैठिए। मिजगान थोड़ा सा लड़खड़ाते हुए कुर्सी पर आकर बैठ गई। परसों की मोच की वजह से पीर में सूजन आ गई थी, जिसके बाइस वो जरा लंगड़ा कर चल रही थी। आई होप कि आप यहां के रूल एंड रेगुलेशंस को अच्छी तरह समझ गई होंगी। इंतहाई बारोब व संजीदा लहजे में वो इस्तफसार कर रहा था। यस सर, मिशगान सर हिलाकर बोली। रशीद साहिब ने आपको सब कुछ समझा दिया होगा कि मैं काम में किसी भी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं करता। इसफर अली खान सख्त लहजे में बोला। जी सर। वो फिर सर हिलाकर बोली। ओके, आपको यहां कोई प्रॉब्लम तो नहीं? अगला सवाल दागा गया। नो सर, कोई प्रॉब्लम नहीं। वो सहूलत से बोली। क्या आप शादीशुदा हैं? इंतहाई रवानी में किए गए सवाल पर उसने साबिका अंदाज में बेइख्तियार इस बात में सर हिला दिया। जी सर। बात जब तक इसके दिमाग तक पहुंची वो सर हाँ में हिला चुकी थी। नो नो सर। अलबत्ता जबान से इसने इंतहाई शद्दोमत के साथ इनकार किया। मिशगान अंदर ही अंदर हैरान और परेशान हो गई कि भला इस सवाल की क्या ताक थी। फिर इसने खुद ही सच बताने का फैसला कर लिया, क्योंकि रशीद साहिब के तवस्सुत से ये बात इन तक पहुंच ही जाती।
एक चोली सर। वो कुछ अटक कर बोली, मुझे तलाक हो चुकी है। ओ। इसफर अली खान के होंठ सीटी के अंदाज में वाह हुए। ओके you may गो। ये कहकर वो फिर फोन की तरफ मुतवज्जे हो गया। मिशगान सुरत से उठी और दरवाजे की जानिब गई ही थी कि इसफर के इन अल्फाज ने इसे बेतहाशा शर्मिंदा कर डाला। मिस मिशगान अब पैदाइशी ऐसी हैं या कोई हादसा? मिशगान ने घबरा कर मोड़कर इसे देखा। रिसीवर हाथ में थामे वो सेहर अंगेज शख्स इसी की जानिब देख रहा था। नो सर, दरअसल परसों मैदे पीर में मोच आ गई थी, इसलिए। इतना कहकर वो चुप हो गई। बेसाख्ता एक मुस्कुराहट इसफर के होंठों के किनारों पर फैल गई, जिसे इसने फौरन समेट लिया। मिशगान तेजी से बाहर निकल गई। वो आजकल बहुत परेशान थी। रशीद साहिब इसके अब से बड़े हमदर्द बनकर हाथ धोकर उसके पीछे पड़ गए थे। हालांकि वो पहले से शादीशुदा और दो बच्चों के बाप थे, अलबत्ता बीवी फौत हो चुकी थी। उन्होंने इशारों कनावहे में मिशगान को सहारा देने की बात भी की, जिस पर मिशगान का गुस्सा नुक्ता उबाल तक पहुंच गया। दिल चाहा कि ऐसी खरी खरी सुनाए कि मौसूफ की तबीयत दुरुस्त हो जाए, लेकिन अपना तमाशा बनने के खौफ से खामोश रही। फिर सोचा कि सर से शिकायत कर दे, लेकिन दूसरे ही पिल दिमाग ने इस ख्याल की नफी कर दी। अगर रशीद साहिब ने उल्टा इस पर ही इल्ज़ाम लगा दिया तो फिर इसे ही नौकरी से हाथ धोने पड़ जाएंगे। वो इन दिनों सख्त परेशान थी। इस पर मुस्तजाद का तकलीफ दे रवैया इसे अजियत में मुब्तला किए रखता। मिशगान ये बात जान गई थी कि इसफर की सेक्रेटरी के अलावा और भी बहुत कुछ थी। कई घंटे वो इसफर के कमरे में घिसी रहती। दोनों तकरीबन रोज ही साथ बाहर जाकर लंच करते। लिल का ताल्लुक खाते पीते घराने से था। वो महज शौकिया जाब कर रही थी और इसफर अली खान पर दिल ओ जान से फिदा थी, जबकि इसफर तो आवारा सिफत भनवरा था, लेकिन ऐसा भनवरा जो सिर्फ उन छुई कलियों पर ही मंडलाता था। छुई हुई और मसली कलियों की तरफ वो निगाह उठाकर भी नहीं देखता था। इसे दूसरों की इस्तेमाल शदा चीजों से सख्त नफरत थी। वो हर चीज अपने इस्तेमाल के लिए ब्रांड न्यू खरीदता था। यही वजह थी कि वो मिशगान की तरफ देखना भी पसंद नहीं करता था। हालांकि वो पहली ही निगाह में मिशगान के सादा और सुगवार हसन से मुतासिर हो गया था, लेकिन इसकी डाइवर्स का सुनकर यकदम जहन से इसका ख्याल झटक दिया था। जबकि मिशगान के हसन से खार खाती थी। इसे मिशगान की खूबसूरती और पुरकशिश सरापे से ये खौफ होता कि कहीं इस फर इस के हसन और तौबा शिकन सरापे की भूल भलियों में गुम ना हो जाए। हालांकि वो इसफर की इस आदत से बखूबी वाकिफ थी कि वो सेकंड हैंड चीज़ों की तरफ एक निगाह गलत डालना भी पसंद नहीं करता था, चाहे वो कितनी ही दिलकश क्यों ना हो, लेकिन वसवसे और खदशात इसे डिस्टर्ब करते रहते थे। मिस मिशगान मेरे कमरे में आइए। वो इंतहाई इन्हिमाक से अपने काम में मसरूफ थी जब इंटरकॉम के जरिए इसफर ने इसे बुलाया। वो काम यूं ही छोड़कर उसके रूम में आई।
हस्म तवक्कुल चौधरी इसफर अली खान के कमरे में मौजूद थी। यस सर, वो रसानियत से बोली। ये फाइल अपने तैयार की है। पर्पल कलर की फाइल इसफर ने इसके सामने इंतहाई तैश के आलम में पटख। मिशगान बुरी तरह सहम सी गई। क्या हुआ सर? मिशगान अटक अटक कर बोली। अब ये भी मैं बताऊं कि क्या हुआ। इसफर इस सवाल हर मजीद तब गया। देखिए इस फाइल को एक भी लाइन जो अपने दुरुस्त लिखी हो। मिशगान ये सुनकर बुरी तरह से उछल पड़ी। इस फाइल को मिशगान ने पूरे दो दिन में इंतहाई मेहनत के साथ तैयार किया था। कई बार इस फाइल को पढ़ा था, इस खदशे के तहत कि कहीं कोई गलती ना हो जाए। वो इस फर पर अपना अच्छा इंप्रेशन डालना चाहती थी, लेकिन यहां तो सारा मामला ही उल्टा हो गया था। इसने लरसते कांपते हाथों से फाइल को देखा, जिसे देखकर इसे हजार वालट का करंट लगा। ये तो मैंने नहीं लिखा, वो दिल में बोली। लेकिन sir. Just shut up miss Mishgan, वो इसकी बात काट कर इंतहाई खुरदरे लहजे में बोला। जाएं और दोबारा फाइल बनाकर मुझे आज ही की तारीख में लाकर दीजिए। मिशगान ने इंतहाई बेबसी से यूनहिल की जानिब देखा, जिसके चेहरे पर दबी दबी अस्तहज़ाए मुस्कुराहट इसे ये बावर करा गई कि ये घटिया हरकत किसने की थी। ओके सर, वो अंदर ही अंदर आंसू पीती हुई बोली और फाइल उठाकर तेजी से बाहर आ गई। सीट तक आते आते इसका पूरा चेहरा आंसुओं से अट गया। इसफर का इहानत भरा अंदाज इसे सख्त हट कर गया। एनी प्रॉब्लम मिस मिशगान? रशीद साहिब इसकी मेज पर आकर इंतहाई मतफिकराना अंदाज में बोले। मिशगान का जैसे खून खौल उठा। नो मिस्टर रशीद, वो तनक कर बोली और उन्हें यकसर नजर अंदाज करते हुए कंप्यूटर पर जत गई। इसे दो दिन का काम सिर्फ आधे दिन में करना था, सो तेजी से इसके हाथ हरकत में आ गए। रशीद साहिब भी बदमजा से होकर अपनी सीट की जानिब चल दिए। यार इसफर, तुम तो जानते हो कि हसन मेरी अज़ल से कमजोरी है। मैं छुई हुई और उन छुई की पुख नहीं लगाता। भाई हमें तो कोई भी मिल जाए, लेकिन बस शर्त इतनी है कि वो ज़हद शिकन हसन की मालिक हो। अरबाज आसिफ जो इसफर अली खान का बिजनेस पार्टनर और दोस्त था, इंतहाई अयाश तब और आवारा सिफत इंसान था। हसन और शबाब उसकी कमजोरी थे। अब चाहे वो हसन पाकीज़गी के पैराहन में लिपटा हो या कीचड़ में लथपथ हो, इसे सिर्फ अपने मकसद से गरज थी। नौवे अरबाज, मैं तो सिर्फ इसी कुल्ली को अपने कालर की जीनत बनाता हूं जो शाख से टूट कर सिर्फ मेरे हाथों में आए।
इसफर कतियत से बोला जबकि लिल इंतहाई दिलनशी अंदाज में मुस्कराए जा रही थी, क्योंकि वो ये बात अच्छी तरह से जानती थी कि वो इसफर के कॉलर में लगी एक उनछुई कुल्ली है। मुसलसल झुके झुके मिशगान की कमर दुख गई थी। काम मुकम्मल करके इसने सर उठाया तो घड़ी आठ बजे का ऐलान कर रही थी। वो इतनी देर हो जाने पर हवास बाख्ता सी हो गई। ओ नो, इतनी देर हो गई। आज काम मुकम्मल करने के चक्कर में इसने दिन का लंच भी गोल कर दिया था। अब पेट में चूहे नहीं हाथी धमाचौकड़ी कर रहे थे। वो इंतहाई सुरत से उठकर इसफर अली के कमरे में नाक करके आ गई। अंदर महफिल पूरे उरूज पर थी। इसफर अली भी खुशगवार अंदाज में महव गुफ्तगू था। काफी और सैंडविच का दौर चल रहा था। इसफर के सामने कोई और भी बैठा था। मिशगान ने अरबाज और लिल को नजरअंदाज करते हुए फाइल इसफर के सामने धर दी। सर, ये फाइल कंप्लीट हो गई, आप इसे चेक कर लीजिए। वो तमकनत से बोली। कुछ लम्हे को कमरे में बिल्कुल खामोशी छा गई। इसफर फाइल में गुम हो गया और अरबाज मिशगान में। कितना मुकम्मल हसन था इस लड़की का, इंतहाई मुअत्तर ओ पाकीज़ा, इस पर मुस्तजाद इसका सुगवार दिलकश हुसैन सरापा, जिस पर अरबाज की बेबाक निगाहें उलझ कर रह गईं। थका थका सा गुलाबी चेहरा, तीखे नकूश बालवान की उड़ती चंद आवारा लुटें जो उसके चेहरे को चूम रही थीं। उफ, ये लड़की नहीं बल्कि चलती फुरती क़यामत है, अरबाज दिल ही दिल में बोला। लिल अरबाज के चेहरे के उतार चढ़ाव से इसकी अंदरूनी कैफियत का बखूबी अंदाजा लगा रही थी। इसके होंठों पर एक तमानियत आमेज मुस्कुराहट आ गई। अच्छा है अरबाज इसे अपने जाल में फंसा लेगा तो इसफर का मिशगान की तरफ मुतवज्जे होना नामुमकिन हो जाएगा। लिल दिल में इंतहाई मसरूर होकर सोचने लगी। इसका इंडेक्स कहाँ है? इसफर संजीदगी से बोला। ओ सर, मिशगान ने हाथ माथे पर मारा। वो मैं बनाना ही भूल गई। मिशगान इंतहाई बेचारगी से बोली। वो बोली तो अरबाज को गुमान हुआ जैसे किसी ने सातों सवार बखेर दिए हों। जाएं बनाकर लाई। इसफर रौनत से बोला तो वो चुपचाप दोबारा फाइल ले आई, जबकि अरबाज इसके जाने के बाद भी कुछ खोया सा था। इसफर और लिल इसे यूं खोया हुआ देखकर हंस पड़े, जिस पर अरबाज बुरी तरह से चौंका और हाल में लूट आया। यार इसफर, तुम्हारे ऑफिस में ये तूफान चीज कब आई और तुम्हारे हाथों से कैसे बच गई? अरबाज के अल्फाज पर लिल की भुनोएं नागवारी से तन गई। इसफर भी बदमजा हो गया। तुम्हें पता नहीं है अरबाज, इसे तलाक हो चुकी है। इसफर बेजारी से बोला। सौ वहाट। अरबाज कंधे उचक्का कर लापरवाही से बोला, जबकि लिल अंदर ही अंदर बुरी तरह कलस रही थी। तुम्हें पता है अरबाज, कि मैं झूठी प्लेट छूना तो दरकनार इसे निगाह उठाकर देखना भी पसंद नहीं करता। वो जो जल्दी जल्दी इंडेक्स बनाकर फाइल को मुकम्मल करके इसे हाथ में लिए इसफर के उदे खिले दरवाजे पर नाक करने ही वाली थी कि इन अल्फाज पर उसका हाथ जहां का तिहा है रुक गया। उदे खिले दरवाजे से इसफर अली खान की तनफ़्फ़ुर और हिकारत में डूबी आवाज़ साफ आ रही थी। ओके, फिर मैं ट्राई कर लेता हूं। अरबाज की मकरू आवाज़ उभरी। तो यह है तुम्हारी असलियत मिस्टर इसफर अली खान, तुम भी बिल्कुल रिवायती मर्द निकले। भनवरा सिफत। मैं न जाने क्यों तुम्हें आम मर्दों से अलग समझने लगी थी कि तुमने मेरे तलाक याफ्ता होने का सुनकर मुझसे नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश जो नहीं की थी, लेकिन मुझे क्या पता था कि तुम मुझे एक ऐसी झूठी प्लेट समझते हो जिस पर एक निगाह डालना भी तुम्हारी तौहीन है। आह, इस पर तुम्हारे जहर में बुझे अल्फाज ने मेरी रगों में दौड़ते खून को भी नीला कर दिया। एक बार फिर वो अपने रेजा रेजा होते वजूद को दोबारा जोड़ते हुए अंदर आ गई। अरबाज ने अपनी गलीज निगाहें इसके ऊपर गाड़ के इसकी रूतक को आलूदा कर दिया था। इसफर ने फाइल धके कर इसे जाने की इजाजत दी तो वो मेरे मेरे कदमों से बाहर निकल आई। इंतहाई मुजमहिल और मलूल अंदाज में इसने अपनी चीजें समेटें अभी पर्स उठाया ही था कि अरबाज आ गया। हेलो मिस, मैं इसफर का बिजनेस पार्टनर और दोस्त हूं। इसे सामने देखकर मिजगान का हल्क यूं कड़वा हुआ जैसे किसी ने इसे नीम का पानी पिला दिया हो। तनफ़ुर की एक तेज लहर उसके अंदर से उठी, जिसके असरात इसके चेहरे पर भी आ गए। आइए मैं आपको ड्राप कर देता हूं, वो दिलनशी अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला। नो थैंक यू, वो रुखे अंदाज में कहती हुई बाहर निकल गई। मिस सुनिए तो। अरबाज भी पीछे लपका, लेकिन वो ये जा वो जा। अरबाज पीछे हाथ मिलता रह गया। कब तक मुझसे दामन बचाओगी? ये कदम मेरी ही तरफ पलट कर आएंगे, वो मकरू अंदाज में खुद से बोला। अलिफाफ मेरे खुदाया, पहले ही रशीद साहिब मेरी जान का अजाब बने हुए हैं और अब ये नई मुसीबत। अरबाज आसिफ, आप कितनी गिलाजत और पुरसरारियत थी इसकी आंखों में। मिशगान ने सोचते हुए बेसाख्ता झुरझुरी ली और इस पर कितनी हिकारत थी इसके लहजे में, जैसे मैं कोई कोढ़ की मरीज हूं। आ ऐसा ताफुन ज़दा वजूद जिसके पास से भी गुजरना अजियत नाक हो। वो बेआवाज रोए चली गई। जब से ऑफिस से आई थी वो हुनूज एक ही पोजीशन में सोफे पर बैठी अरबाज और इसफर की बातों को सोचते हुए रोए जा रही थी। फिर जैसे थक कर वो खिड़की के पास जा खड़ी हुई। उफ, ये काली रात न जाने मुझे क्यों बुजदिल और खौफजदा कर देती है। मैं जिंदगी के बोझ से थकने लगती हूं। मेरे जख्मी पीर आगे चलने से इनकार कर देते हैं और मेरे ये हाथ जो मुझे हौसला देते हैं किसी सहमे हुए बच्चे की मानिंद मेरे वजूद के गिर्द लिपट जाते हैं। ये रात क्यों आती है मुझे खौफ और तन्हाई से दोचार करने के लिए? अलिफाफ, ये तन्हाई जो एक स्लो पॉइजन की मानिंद होती है।
आहिस्ता आहिस्ता इंसान को मौत की तरफ धकेल देती है, जो रूह को दीमक की मानिंद खोखला कर देती है। वो आहिस्तगी से चलती हुई बिस्तर पर दराज हो गई। आंखों के सोते खुश्क हो गए थे। अब तो मेरे होंठों पर कोई दुआ भी नहीं आती, न आंखों में ख्वाब का कोई काफिला आता है। अब हाथ भी उठते हैं तो बिल्कुल खाली, जिसमें शायद अब तकदीर की लकीरें भी नहीं हैं। और इस खंडर नुमा दिल में धड़कन भी तो कितनी बेजारी से धड़कती है, और इस शिकस्ता जिस्म में सांसें भी उकता उकता कर चलती है। सब ने मेरा साथ छोड़ दिया, ख्वाबों ने, आरज़ुओं और उम्मीदों ने, हता कि मेरी तकदीर ने भी, तो फिर ये धड़कन और सांसें भी मुझे क्यों नहीं छोड़ जाती। वो इंतहाई आजुर्दगी से सोचे गई। इस वक्त वो सख्त जहनी दबाव का शिकार थी। मेहरान हैदर बिजनेस टूर से वापस घर आ चुके थे। न जाने उज़्मा बेगम ने मिशगान का अनिकिसी में रहने का जिक्र किस रंग में पेश किया था कि वो उल्टा मिशगान से ही नाराज हो गए और फौरन इसकी तलबी हुई। मैं देख रहा हूं कि तुम हद से ज्यादा बदतमीज और खुदसर हो गई हो। मेहरान हैदर ने तेवरी चढ़ाते हुए सख्त लहजे में कहा। भैया आप कहाँ देख रहे हैं, खुद से देखने और समझने की सलाहियत से आप काफी अरसे पहले महरूम हो चुके हैं। मिशगान दिल की तलखी से बोली, तुम दुनिया वालों के सामने ये साबित करना चाहती हो कि तुम्हारे भैया और भाभी इतने जालिम हैं कि एक तलाक याफ्ता बहन का बोझ नहीं उठा सकते। निकल खड़ी हुई जाब करने और पहुंच गई अनिकिसी में अलग थलग रहने के लिए। वो इंतहाई नखवत से बोले। मिशगान ने इंतहाई दुख से अपने माजाए को देखा। पीले ही वो कौन सा इसके हमदर्द थे, लेकिन आज तो उन्होंने इंतहाई सफाकी का मुजाहरा किया था। तलाक याफ्ता बहन, ये लफ्ज बार बार उसके कानों में गूंज रहा था। वाह भैया वाह, मेरा कसूर ना होते हुए भी हर तरफ से मेरी झोली में ही आया। अपने भाई के कर्मों के एवज आजर मलिक ने तलाक का झूमर मेरी पेशानी पर सजा दिया। मेरी प्यारी माँ जो मेरा वाहिद सहारा थी, इसकी मौत का जिम्मेदार भी मुझे ही ठहराया, और हमारी भाभी साहिबा जिन्होंने रही सही कसर भी अच्छी तरह से पूरी कर दी। सारी दुनिया के सामने मेरी इज्जत की रिदा को तार तार कर दिया। मैं तो भैया तेज चुभती हुई धूप में बरहना पांव खड़ी हूं, मेरा वजूद गीली लकड़ी की मानिंद सुलग रहा है। आखिर कब तक मैं अपने जलते वजूद पर हिम्मत और बर्दाश्त और ज़ब्त और हौसले के छींटे मारती रहूंगी भैया। मैं थक जाऊंगी, मैं थक जाऊंगी। अब वो आजुर्दगी से सोचे गई। मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूं मिशगान। मेहरान हैदर की चिंघाड़ती हुई आवाज से वो जैसे हाल की दुनिया में लूट आई। आ हाँ भैया, वो गुड़बड़ा कर बोली। मेहरान ने इसे तादीबी और तेज निगाहों से देखा, फिर चढ़कर बाथरूम की तरफ चल दिया। सामने सोफे पर उज़्मा बेगम बड़े तुमतुराक से बैठी इसे तमस्खुराना निगाहों से देख रही थी। वो खामोशी से वापस लौट आई। लिल तीन दिन की छठी पर अपने कजिन की शादी अटेंड करने इस्लामाबाद गई हुई थी, जिसकी बिना पर मिशगान को इसका काम भी करना पड़ रहा था।
इस वक्त वो बुरी तरह अपने काम में गर्क थी जब इसफर का बुलावा आ गया। मिस मिशगान, लिल आज छठी पर है, लिहाजा आज अब मेरे साथ बिजनेस डिनर पर चल रही है। इसफर मसरूफ से अंदाज में गोया इससे पूछ नहीं रहा था बल्कि हुक्म दे रहा था। जी मैं। मिशगान ने इसे निहायत अचंभे से देखा। आज रात आठ बजे तैयार रहिएगा। वो इसकी हैरानी को खातिर में लाए बगैर बोला। ओनह बेचारी इस बात की तवक्को नहीं कर रही थी कि कि इसे डिनर पर लेकर जाऊंगा। वो मगरूराना अंदाज से अपने दिल में बोला। एम सॉरी सर, ये मेरी जॉब का हिस्सा नहीं, आप किसी और को ले जाएं। मिशगान इसे टका सा जवाब देकर रूम से बाहर आ गई। व्हाट? इसफर अपनी सीट से यूं उछला जैसे इसकी सीट पर बबूल के कांटे उगाए हों। मिशगान का इंतहाई गैर मुतवक्के जवाब सुनकर इसफर का दिमाग जैसे घूम सा गया। आखिर समझती क्या है ये खुद को? ये लड़की शायद मुझे जानती नहीं कि इसफर अली खान अपनी जिद का कितना पक्का है। आज ये हर सूरत में मेरे साथ जाएगी डीटस अक। वो अपने आप से बोला। कहां तो एक नजर डालना गवारा नहीं और कहां बिजनेस डिनर पर ले जाया जा रहा है। वो खोलते जहन से सोचे गई। शाबाश मिशगान, तुमने मना कर दिया। इसने खुद ही अपने आप को शाबाशी दी और फिर अपने काम में मसरूफ हो गई। शाम को ऑफ टाइम में इसफर का फिर बुलावा आ गया। वो अंदर ही अंदर खाइफ सी हो गई। एक बार फिर वो इसफर के रूबरू खड़ी थी। जी सर, वो तमकनत से बोली। इसफर ने इसे आज पहली बार काफी गौर से देखा। गोरी रंगत पर काली चमकदार आंखें जो काजल से बेनियाज थीं। सुतवा नाक पर जरकून की बारीक सी लौंग और लाइट बुरा लिप स्टिक से रंगे बारीक होंठ, वो इसे काफी मुनफरिद सी लगी। मैंने सुबह आपको डिनर के बारे में बताया था, आप रेडी हैं? वो यूं इस्तफसार कर रहा था जैसे वो सुबह इसे हां कह चुकी हो। सर, मैंने आपसे मैं अब से आपकी मर्जी नहीं पूछ रहा मिस मिशगान। वो इसकी बात कत करके इंतहाई सख्त लहजे में बोला। मिशगान महज मिनमिना कर रह गई। सर, मुझे इतनी रात को बाहर जाने की इजाजत नहीं मिले गी। वो बहाना बनाते हुए बोली और उस पर यह भी जता गई कि वो इसे लावारिस समझ कर तरनवाला ना समझे। तो ठीक है, वो कंधे उचक्का कर बोला। मिशगान इसके इतनी आसानी से मान जाने पर अभी वर्ता हैरत में थी कि अगले जुमले ने इसे अंदर तक हिला दिया। आज रात अब यहीं इसी ऑफिस में इसी कमरे में आराम से रहा हुई। मिशगान हवनक सी शक्ल बनाए इसे टुकर टुकर बस देखे गई। सस सर ये क्या मजाक है? वो हकला कर बमुश्किल बोली थी। मिस मिशगान, मेरा आपके साथ कोई मजाक का रिश्ता नहीं है, ओके? वो करख्त लहजे में बोला। फिर यकदम खटाक की आवाज पर इसने बेसाख्ता दरवाजे की तरफ देखा। इसफर ने ऑटोमेटिक लॉक के जरिए दरवाजा मुकफ्फल कर दिया। मिशगान ने हिरासाहे होकर इसे देखा जो बड़े रेलिक्स अंदाज में बैठा था। मिशगान की आंखों में खौफ की परछाइयां नाचती देखकर वो इस्तिहज़ाए अंदाज में मुस्करा दिया। आपको मुझसे खौफजदा होने की कतना ज़रूरत नहीं, मैं इस्तेमाल शदा चीज़ों को छूना पसंद नहीं करता, वो रऊनत से बोला। अल्फाज थे आ फिर आहनी कूड़ा जो उसकी निस्वानियत और पिंदार पर लगा था। इसके अंदर की औरत बुलबुला कर रह गई। अगर कोई औरत मर्द की मर्दांगी को भूल कर भी ललकार दे तो वो हैवानियत पर उतरने में एक लम्हा ज़ाया नहीं करता, और अगर मर्द औरत की निस्वानियत को चैलेंज कर दे या इसे छूने के लायक ना समझे तो इसके अंदर भी कहर की लहरें उठती हैं, लेकिन वो अपने भरपूर औरत होने का सबूत नहीं दे सकती क्योंकि दोनों ही तरफ से हार सिर्फ औरत के मुकद्दर में आती है। मिशगान का सुर्ख पड़ता चेहरा इसफर की निगाहों के हिसार में था। वो मुट्ठियां भयंचे दांत पर दांत जमाए जैसे जब्त के बुलंदियों पर थी। काफी मुश्किल से इसने अपने आप को संभाला। ओके सर, मैं चलती हूं, वो हार मानते हुए बोली तो एक फातिहाना मुस्कुराहट इसफर के कुशादा होंठों के किनारों से फूट पड़ी। अभी इसने अनिकिसी में कदम रखा ही था कि पीछे से आकर उमैर ने इत्तला दी कि कामरान हैदर का फोन आया है। भैया का फोन। मिशगान जोश और खुशी से उछल पड़ी और उल्टे कदमों वापस बाहर आई। फिर यकदम कुछ याद आने पर वो रुक गई। क्या मैं इस घर के अंदर जाऊं? वो अपने आप से सवाल करने लगी। उफ्फो फूफो रुक क्यों गईं? उमैर इसे बुत बना देखकर झुंझला कर बोला तो उसकी अना और खुददारी के एहसासात पर बिरादराना मोहब्बत गालिब आ गई। वो हर सोच को झटक कर फोन सुनने चली गई। हेलो मिशगान, तुम फिर से फूफो बन गई हो। कामरान की खनकती हुई आवाज इसकी समात से टकराई। यकदम खुशी की एक लहर मिशगान के वजूद में दौड़ गई। आपको बहुत मुबारक हो भैया, वो खुशी से लबरेज लहजे में बोली। लेकिन मिशगान तुम दुआ करना कि मेरी बेटी को कभी भी कामरान हैदर आजर मुख जैसा शख्स ना मिले, इसके बाप का किया हुआ गुनाह इसकी जिंदगी को जहन्नम ना बना दे। कामरान हैदर भीगी आवाज में बोला तो मिशगान दुखी सी हो गई। अच्छा ये बताओ, इससे पहले भी मैंने तुम्हें कितने फोन किए लेकिन तुमने बात ही नहीं की, क्या अब तक नाराज हो? कामरान प्यार भरा शको करते हुए बोला। ओ तो भाभी मुझे भैया से भी बात नहीं करने देती। दुख का बेपाया एहसास उसके अंदर जागा था। वो अपने आंसुओं को बमुश्किल पीती हुई बोली। वो भैया मैंने जॉब कर ली है तो इसलिए आजकल बहुत मसरूफ हो गई हूं। वो बात बनाते हुए बोली। अच्छा अपना ख्याल रखना।
इतने अरसे बाद किसी का अपनाइत भरा लहजा सुनकर वो बेआवाज सिसक उठी और जल्दी से फोन रखकर वापस अपनी जाय पना में आ गई। भैया देखो, तुम्हारे इस गुनाह ने मेरी जिंदगी को किस नहज पर ला खड़ा किया है। अब मेरे हाथों में कुछ नहीं रहा, मेरा दामन बिल्कुल खाली है, मेरी जात का गुरूर, मेरा मान सब मिट्टी में मिल गया। भैया तुम्हें निशाक की जिंदगी बर्बाद करते वक्त अपनी बहन का ख्याल क्यों नहीं आया और तुमने ये क्यों ना सोचा कि कल को तुम भी बेटी के बाप बनोगे, मिशगान सोचे गई। ठीक आठ बजे इसफर का ड्राइवर इसे लेने आ गया। गुलाबी जारजट के सूट में जिस पर गुलाबी और सफेद कढ़ाई हुई थी, लाइट पिंक लिप स्टिक होंठों पर लगाए और बालों की सादा सी चोटी बनाए अपनी तैयारी को ओके कहकर वो गाड़ी में आ बैठी। पीसी के वसी हाल के एक कोने की टेबल पर इसफर अपनी तमाम तरशान के साथ मौजूद था। गुलाबी कलर के कपड़ों में मलबूस, जिसकी आंखें भी सूट के हम रंग हो रही थीं। धीमे धीमे कदमों से चलती वो इसकी टेबल पर आई। इसफर ने इसके चेहरे पर सोज़ो हुज़्न की लहरें बखूबी देखी थीं। ये लड़की इतनी डिप्रेस क्यों रहती है? इसफर ने पहली बार मिजगान के बारे में हमदर्दी से सोचा। थोड़ी ही देर में इसफर के दो गैर मुल्की मेहमान भी आ गए और इसफर पूरी तरह उनकी तरफ मुतवज्जे हो गया। मिशगान यहां आकर वो ज्यादा उदास हो गई थी, क्योंकि तीन साल पहले ही वो कामरान और रोमा के साथ यहां आई थी और बिल्कुल सामने वाली टेबल पर वो तीनों बैठे खूब हंसी मजाक कर रहे थे। मिशगान की आंखों में माजी का अक्स बहुत नुमाया हो गया। वो एक टुक सामने की टेबल को देखे गई। जहन की स्क्रीन पर माजी की फिल्म जैसे चल रही थी। उफ, ये यादें कैसे अजाब में डाल देती हैं हमें, बेबस परिंदे की मानिंद महज फड़फड़ाने पर मजबूर कर देती है। एक ऐसा परिंदा जिसके पर वक्त ने काट लिए हों, वो माजी की गलियों में दूर तक निकल गई। इसफर कुन अखियों से इसकी गायब दिमागी नोट कर रहा था। कभी इसके होंठों पर कोई भोली भटकी मुस्कुराहट दराती और कभी शिद्दत कर्ब से वो होंठ भींच लेती। मिशगान, वो बेसाख्ता इसे पुकार बैठा। वो जो न जाने कहाँ निकल गई थी। यक लख्त इसफर की आवाज परहाल की दुनिया में लूट आई। इस वक्त मिशगान की आंखों में इतनी नाकाबिल बयान वहशत, खौफ व बेबसी थी कि चंद लम्हे को इसफर गुम सा रह गया। अचानक इसके दिल में यह ख्वाहिश उभरी कि वो इसके बाजुओं को नरमी से पकड़कर पूछे कि ए उदास लड़की, तुम क्यों इतनी वहशत ज़दा हो? तुम्हारी आंखों में यह खौफ व बेबसी के रंग क्यों डेरा जमाए हुए हैं? फिर यकदम मिस्टर जून की आवाज पर वो हवासों की दुनिया में वापस आ गया। मिशगान ने खाना भी बिल्कुल बराए नाम खाया। वापसी में वो इसफर की इंतहाई लग्जरी गाड़ी में लब सही बैठी थी। मिस मिशगान, आपकी आंखें इतनी सुर्ख क्यों हो रही है?
इसफर के होंठों से ये अल्फाज बेसाख्ता निकले थे जिन पर वो खुद भी हैरान हुआ था। मिशगान ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। सर, ये मेरे दिल का लहू है, मेरे ख्वाबों का खून है जो मेरी आंखों से छलक रहा है, वो दिल में रोते हुए बोली। अलबत्ता बाहर से चेहरा बिल्कुल पुरसुकून था। एक चोली सर में बहुत थक गई हो और नींद भी आ रही है तो। इतना कहकर वो खामोश हो गई। अपने अंदर के कर्ब को छुपाना कितना मुश्किल होता है। इसफर इसे घर के गेट पर उतार कर गाड़ी जन से ले गया। मिशगान धूल उड़ाती गाड़ी को देखकर तलखी से हंस दी। तुम्हें कहा मालूम इसफर अली खान, जब मेरे अंदर के आंसू मेरी आंखों में आने लगते हैं तो उनको पीने में मैं कितनी बेहाल हो जाती हूं, ये कोई मुझसे पूछे। वो खुद फरामोशी के आलम में बोली थी। कामरान, ये आपको क्या हो गया है? मैं देख रही हूं कि जब से आप पाकिस्तान से आए हैं खोए खोए और बुझे बुझे से रहने लगे हैं। आखिर ऐसी कौन सी बात है जो आपको परेशान कर रही है? कामरान की आंखों में इज़्तिराब और बेचैनी की लहरों ने मुस्तकिल अपना डेरा जमा लिया था। कामरान महज ठंडी आह भर कर रह गया। रोमा में मिशगान की तरफ से बहुत फिक्रमंद हूं, सोच रहा हूं कि इसे यहां अपने पास बुला लूं। कामरान हतमी अंदाज में बोला, जिसे सुनकर रोमा के सीने पर सांप लूट गए। लेकिन फी फौर वो बोली कुछ नहीं। ज़मीर के कूड़े खाते खाते वो थक सा गया था और जब से इसके घर बेटी ने जन्म लिया था वो और ज्यादा खौफजदा और मुस्तरिब हो गया था। मैं कल ही से कोशिशें शुरू कर देता हूं। वो तो जैसे सब कुछ तय किए बैठा था। लेकिन कामरान नहीं। रोमा। कामरान इसकी बात काटते हुए कतियत से बोला। रोमा अंदर ही अंदर पेच उताब खाकर रह गई। मुझे प्लीज मना मत करना, वो अटल अंदाज में बोला। और रोमा इस सोच में पड़ गई कि किस तरह कामरान को इस अकदाम से बाज रखा जाए। ये ठंडी और पुरकैफ उजाला बखेरती सुबह कितनी हुसैन होती है। ये नीलगों बेकरा आसमान सुबह के ताबनाक जलवे से कितना मसरूर और रोशन दिखाई देता है। जैसे किसी दीवाने का चेहरा अपने महबूब के आने से यकदम जगमगा उठता है। सुबह के आने से आसमान के चेहरे पर जो रोशनियों की जो आबशार बहने लगती है, यही रोशनी मेरे जैसे शिकस्त खुर्दा वजूद में भी जिंदगी की एक नई तवानाई भर देती है। मेरे रुकते कदमों को दोबारा चलने पर उकसाती है। सहर की ये चार सौ फैली शोख सी रोशनी मुझे मुस्करा कर देखती है और कहती है कि मत घबराओ मिशगान, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। और गुलाब के खिले ये नर्म व नाजुक फूल जो रात भर शबनम की मोहब्बत में भीगे मुझे हौसला देते हैं कि मेरी तरह सर उठाकर मान और गुरूर के साथ जियो। और उनके साथ लगे फूल के मुहाफिज कांटे मुझसे कहते हैं कि इस जमाने की सर्द और गर्म हवा से बचने के लिए हमारी तरह तुंदो तेज बन जाओ कि कोई तुम्हारे करीब आने की हिम्मत ना कर सके। और ये बुलंदोबाला दरख्त कहता है, मिशगान में भी तो अकेला हूं, लेकिन मैं कितने तुम तुराक से खड़ा हूं। तूफानी हवाओं और पुरजोर आंधियों का तन तन्हा सामना कर रहा हूं। मैं तो हिम्मत नहीं हारता, तो फिर तुम क्यों हिम्मत हारने लगती हो?
फजर की नमाज अदा करके मिजगान हर रोज लान में आकर टहलने लगती थी। सुबह का ये इब्तिदाई मंजर जैसे इसे नई हिम्मत और हौसला देता था। वो सरशारी से सोचे गई, भाभी अब। उज़्मा बेगम को अनकिसी में देखकर मिजगान शशदर रह गई। जब से वो यहां शिफ्ट हुई थी, उज़्मा बेगम ने यहां कदम तक नहीं रखा था। तुम्हारे लिए एक खुशखबरी है, उज़्मा बेगम सपाट चेहरे से बोले। मेरे लिए खुशखबरी? मिशगान मुताजिब होकर बोली। हाँ भाई, ए शुक्र करो तुम्हें किसी ने पूछा तो सही, भाभी अस्तहज़ाए अंदाज में बोले। मिशगान उनकी मुबहम बातों से उलझ गई। भाभी साफ साफ बताई क्या बात है? मिशगान का तजस्सुस उरूज पर पहुंच गया। तुम्हारे लिए एक रिश्ता आया है और मेरे ख्याल में तुम इससे खूब वाकिफ हो। उज़्मा बेगम भनवे उचक्का कर बोले। मेरे लिए भला किसका रिश्ता आ सकता है? वो खुद से बोली। तुम्हारे ऑफिस से ही आया है। अच्छा है तुमने अपना इंतजाम खुद ही कर लिया। भाभी के लफ्जों के सुनसुनाते तीर उसके दिल में पैवस्त हो गए। इसने जख्मी निगाहों से भाभी को देखा, लब कुछ कहने की चाह में जख्मी परिंदे की मानिंद महज फड़फड़ा कर रह गए। अगले जुमे को हम सादगी से तुम्हारा निकाह कर रहे हैं, भाभी गोया हजारों एहसान जिताते हुए बोले। मगर रिश्ता किसका आया है? मिशगान ने उलझ कर पूछा। वो रशीद साहिब का। क्या? वो जहां की तिहाहे खड़ी की खड़ी रह गई। तहयूर की ज्यादती से आंखें फटी और मुंह खुला का खुला रह गया। मुआ इश्तियाल की एक तेज लहर अंदर से उभरी जिसने इसकी रगों में शरारे भर दिए। भाभी मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूं, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें। मिशगान ने चढ़कर बाकायदा उज़्मा बेगम के सामने हाथ जोड़ दिए। उज़्मा बेगम बुरी तरह तप गईं। तुम क्या समझती हो कि तुम्हें कोई दोबारा कुंवारा और हैंडसम शौहर मिलेगा, या फिर को काफ से कोई शहजादा महारानी को ब्याहने आएगा? वो हाथ नचा नचा कर मुंह से आग उगलने लगे। मिशगान इंतहाई गुस्से के आलम में उन्हें वहीं छोड़कर दूसरे कमरे में बंद हो गई। वो बेतहाशा हंसे जा रही थी। हंस हंस कर उसकी खूबसूरत कुंचों की मानिंद आंखों में पानी भर गया था। आखिर तुम्हारी हंसी को ब्रेक क्यों नहीं लग रहे? वो इतनी देर से इसफर के सामने बैठी हंसे जा रही थी और इसफर कितनी देर से इसकी हंसी थमने का इंतजार कर रहा था, लेकिन वो चुप ही नहीं हो रही थी। इसफर का जब्त जवाब दे गया तो वो इंतहाई झंझला कर बोला, वो वो मिशगान। इतना कहकर वो फिर हंस दी। मिशगान, ये नाम सुनकर न जाने क्यों इसफर की तमाम हिस्से तेज हो गईं। अरे मिशगान ने रशीद साहिब को आज खूब खरी खरी सुनाई। अच्छा वो क्यों?
इसफर ने सरसरी अंदाज में इस्तफसार किया। हालांकि वो बात फौरन जानना चाहता था, लेकिन जाहिर ऐसे किया जैसे इस जिक्र में इसे कोई दिलचस्पी नहीं है। मौसूफ अपना रिश्ता लेकर मिजगान के घर पहुंच गए। वॉट रशीद साहिब? वो हैरान रह गया, फिर नागवारी की लहर उद कर आई थी। इसफर के असाब तन से गए। मिशगान उनकी बेटी के उम्र की है। इसफर को न जाने क्यों सख्त बुरा लगा था, लेकिन तलाक याफ्ता भी तो है। लिल ने आगे टुकड़ा लगाया। अचानक इसफर के दिल से कोई आवाज आई। शायद इसफर के दिल की खिड़की लफ्ज तलाक याफ्ता की हुआ से बंद हुई थी, जो न जाने कब और कैसे मिजगान के लिए खिली रह गई थी। मैं तो कहती हूं कि मिजगान को यह रिश्ता कबूल कर लेना चाहिए, वरना आजकल के दौर में मुतलका लड़कियों को पूछता कौन है। वो नखवत से अपने ब्राउन बाल झटकुते हुए कह रही थी। इसफर को का अंदाज पसंद न आया, लेकिन खामोश रहा। रशीद साहिब बता रहे थे कि बेचारी को शादी की दूसरी सुबह ही तलाक हो गई थी, हालांकि लड़का बहुत हैंडसम और पैसे वाला था। लिल ने मिशगान के मुतालिक इसफर की मालूमात में इजाफा किया, जिसे सुनकर वो इंतहाई मुताज्जिब हो गया। आखिर क्या वजह थी जो उसके शौहर ने इसे शादी के दूसरे दिन ही तलाक दे दी? वो ये बात जानने को सख्त बेचैन हो गया। लिल इसफर का गैर मामूली अंदाज देखकर खुटक सी गई। इसफर तुम क्यों मिशगान जैसी तलाक याफ्ता लड़की के जिक्र में इतनी दिलचस्पी ले रहे हो? वो आबरू उचक्का कर बोली। ओ कम आन लिल, ये बात काफी हैरत अंगेज है कि इसे एक ही दिन में किस जवाज़ की बिना पर तलाक हुई। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं। वो लिल से ज्यादा खुद को सफाई देने लगा। वो तो किसी को नहीं मालूम। लिल सोचते हुए बोली। रशीद साहिब बता रहे थे कि इसने अपने घर वालों तक को नहीं बताया। इसकी मां भी इस सदमे से मर गई। कह रहे थे मैं तो आंखों देखी मक्खी निगलने को तैयार था, लेकिन उन मोहतरमा के मिजाज तो अर्श आला पर पहुंचे हुए हैं। ये भी सुना है कि मोहतरमा घर वालों से क़त ताल्लुक किए अनी किसी में रहती है। काफी बदजुबान और तनक मिजाज है। लिल जो कुछ मिशगान के बारे में बता रही थी, इसफर का दिल इसकी हर बात की नफी कर रहा था। इसफर ने तो उसकी समंदर जैसी गहरी आंखों में हमेशा इज़्तिराब, बेबसी और खौफ और तन्हाई के कर्ब की लहरें देखी थीं। और रही दूसरे ही दिन तलाक की वजह, तो इसकी कसूरवार भी यही है। लिल अपनी बात पर जोर देकर बोली तो इसफर ने इसे बेहद चौंक कर देखा। भाई इसकी खामोशी ही इस बात का चीख चीख कर ऐलान कर रही है कि वही कसूरवार है, वगरना वो अपने होंठों पर इस तरह चुप का कुफुल ना डालती। लिल दूर की कौड़ी लाई। नहीं।
अगर वो इस टाइप की लड़की होती तो कब की अरबाज आसिफ की तरफ पेश कदमी कर चुकी होती, जो उसके आगे पीछे फिरता है। यकीनन कोई बड़ी मजबूरी जिसने इसके होंठों को गुंगा कर दिया है, लेकिन इसकी आंखें तो बोलती हैं। इसफर अली खान के अंदर गोया जंग सी छिड़ गई थी। इसकी तमाम सोचें मिशगान के इर्द गिर्द घूमने लगे। वी इंतहाई इन्हिमाक से हसब मामूल अपने काम में मसरूफ थी। मुआ मोबाइल की बब बजी। मिशगान ने अपनी ज़रूरत के तहत मोबाइल खरीद लिया था। मोबाइल स्क्रीन पर घर का नंबर देखकर उसकी छठी हिस्स ने गोया खतरे का अलार्म बजाया, क्योंकि घर से आज तक किसी ने इसे फोन नहीं किया था और ये नंबर भी इसने सिर्फ अबीर को दिया था। इसने धड़कते दिल के साथ यस का बटन पुश किया और दूसरी तरफ अबीर ने जो इसे अंदोहनाक खबर सुनाई वो इसके हवासों पर बिजली बनकर गिरी, जिसने इसके हवास कर मुख्तल कर दिया। यक लख्त मोबाइल इसके लरसते हाथों से छूटकर जमीन पर गिर गया। इसने कुर्सी से उठना चाहा लेकिन पैरों ने गोया इसका वजन उठाने से इनकार कर दिया। इंतहाई दिक्कतों से इसने खुद को उठाया और बना पर्स और मोबाइल उठाए वो तेजी से दरवाजे की तरफ भागी। ऑफिस के स्टाफ ने इसे इंतहाई मुताज्जिब होकर देखा। वो यूं ही अपने आप से बेपरवाह भागती हुई लिफ्ट तक आई जो नीचे की तरफ जाने का इशारा दे रही थी। वो लिफ्ट को छोड़ छाड़ कर सीढ़ियों की तरफ भागी। मिशगान के कदम उठ कहीं रहे थे और पड़ कहीं और रहे थे। इसी दम दूसरी लिफ्ट से इसफर ऊपर आया और पहली ही निगाह मिशगान के डोलते वजूद पर पड़ी। इसे यूं दीवानों की तरह भागते देखकर वो मुतहय्यर रह गया। मिशगान बेसाख्ता इसके होंठ चिल्ला उठे लेकिन वो सुन कहाँ रही थी। इसफर बेअख्तियाराना अंदाज में इसके पीछे लपका, लेकिन वो अपने डगमगाते कदमों की बदौलत सीढ़ियों से नीचे गिर चुकी थी। ओ माई गॉड! इसफर इंतहाई परेशानी के आलम में तेज तेज कदमों से सीढ़ियां तय करके आया जो औंधे मुंह जमीन पर पड़ी थी, जिसका माथा कार्नर पर रखे गमले से टकरा कर खून आलूद हो गया था। सफेद बुर्राक सूट इसके लहू से तेजी से सुर्ख हो रहा था। इसफर जो इस पर एक निगाह भी ना डालने का दावेदार था, इसने इंतहाई बदहवासी के आलम में इसे अपने बाजुओं पर उठाया और बिजली की सुरत से लिफ्ट की तरफ भागा। नीचे इसका बावर्दी ड्राइवर पहले ही से मौजूद था। वो इना फाना इसे अपने दोस्त के प्राइवेट हॉस्पिटल ले गया। हाय मेरी रोमा, भरी बिहार में कैसे खिजा ने आकर उसकी जिंदगी में पंजे गाड़ दिए। मेरी प्यारी बहन की खुशियों को न जाने किसकी नजर खा गई, किस बदबख्त की निगाह ने इसका सुहाग उजाड़ दिया और इस चंद मां की बच्ची को बाप के साए से महरूम कर दिया। उज़्मा बेगम बैन कर रही थी।
अभी थोड़ी देर पहले ही कामरान के दोस्त का ऑस्ट्रेलिया से फोन आया था, अकुर उसके एक्सीडेंट में कामरान की मौत की खबर सुनाई थी, जबकि रोमा की हालत इंतहाई दिगरगों थी। मेहरान हैदर आज शाम की फ्लाइट से ही अपने भाई के ताबूत और भावज और भतीजी को लेने जा रहे थे। अबीर ने ही ये मनहूस खबर मिशगान को भी सुना दी थी। आखिर वो कामरान हैदर की बहन थी। हैदर हाउस वक्त रंज और गम की लपेट में डूबा हुआ था। उज़्मा बेगम के मैके और ख़ानदान वाले इना अफाना जमा हो गए थे। घर में सफ मातम बिछ गई थी। हर नख कामरान की जवां मिर्गी पर अश्कबार थी। ऐसे में सिर्फ अबीर को ही मिजगान की गैर हाजिरी सता रही थी। दो घंटे हो चुके थे इसे मिजगान को इत्तला किए हुए, लेकिन वो अभी तक नहीं पहुंची थी। अबीर ने दोबारा मिजगान के मोबाइल पर ट्राई किया जो रिस्पांस नहीं दे रहा था। जमीन पर गिरकर मोबाइल नाकारा हो चुका था। इसे बेहोश हुए तीन घंटे से जायद गुजर चुके थे, लेकिन इसे अभी तक होश नहीं आया था। इसफर अली खान मुसलसल तीन घंटे से कॉरिडोर में खड़ा था। जहन की स्क्रीन पर बार बार मिशगान का बेतहाशा होकर भागना रिवाइंड होकर सामने आ रहा था। आखिर ऐसी क्या बात हुई जो ये इतनी बदहवास होकर भागी? इस पर इसी नुक्ते पर सोचे जा रहा था। मुआ जहन में स्पार्क हुआ, शायद कोई बुरी खबर। वो ज़ेरेलब बुड़बुड़ाया, फिर तेजी से मोबाइल पर बटन पुश करने लगा। यस सर। रशीद साहिब की खुशामदाना आवाज उभरी। रशीद साहिब, जरा मिशगान की टेबल पर जाइए, वहां कोई सामान है। वो बारोब लहजे में बोला। थोड़ी देर खामोशी के बाद रशीद साहिब की आवाज आई, सर उनका पर्स है और जमीन पर मोबाइल पड़ा है जो गिरकर नाकारा हो चुका है। न जाने क्या बात हुई जो वो इतनी उजलत में बाहर भागी थी। रशीद साहिब भी हैरान हैरान से बोले। इस फर के यकीन पर मेहर सब्त हो गई थी कि यकीनन मिशगान कोई बहुत बुरी खबर सुनकर अपने हवास छोड़कर भागी थी। ओके, इसफर ने कहकर लाइन ड्राप कर दी। फिर अपने ड्राइवर को इसके घर इत्तला देने के लिए भेजा। इसी असना में डॉक्टर आमिर बाहर आया जो इसफर का बहुत अच्छा दोस्त भी था। अब कैसी है वो? लहजे में बेचैनियां ही बेचैनियां थीं। रिलैक्स इसफर, वो इसके कंधे पर हाथ रखकर बोला। इसी असना में एक नौउम्र लड़की हवास बाख्ता सी उनके पास आई। क्या हुआ फूफो को? वो लड़की बेतहाशा अंदेशों में घर कर कपकपाती हुई आवाज में बोली। देखिए, फिक्र की कोई बात नहीं है, सर पर चोट लगने की वजह से बेहोश हो गई है, अलबत्ता कोई बड़ा सदमा भी उन्हें पहुंचा है जिसकी वजह से ये अब तक होश में नहीं आ रही। अबीर ने निहायत दुख से सामने खड़े इस बारोब से बंदे को देखा जिसकी पेच कलर की कमीज पर जाबजा खून के धब्बे थे जो यकीनन मिशगान के थे। फिर शीशे के पार मिशगान की दिगरगों हालत देखकर वो बिलक बिलक कर रोने लगी।
इसे यूं रोता देखकर दोनों घबरा गए। प्लीज अपने आप पर कंट्रोल कीजिए, उन्हें अभी होश आ जाए गा। इस पर इसे तसल्ली देते हुए बोला, लेकिन उन्हें सदमा किया पहुंचा है। आमिर ने इसफर के मुंह की बात छीन ली थी। वो डॉक्टर साहिब मेरे चाचू रोड एक्सीडेंट में। इतना कहकर वो बुरी तरह रो दी। ओ, दोनों के होंठ सुकड़ गए। हमें अफसोस है और शायद यही सदमा। डॉक्टर साहिब पेशेंट को होश आ गया है। डॉक्टर आमिर की बात बीच में ही रह गई जब नर्स भागती हुई बाहर आकर बोली। तीनों अंदर की तरफ भागे थे। मिशगान अबीर को देखकर इतनी बुरी तरह बिखरी कि फिर तीनों को इसे संभालना मुश्किल हो गया। आज वो अपने अंदर जमा सारे आंसू बहा देना चाहती थी। इसफर को मिशगान की ये हालत दुख की अथाह गहराइयों में धकेल रही थी। मजबूरना डॉक्टर आमिर ने जबरदस्ती मिशगान को नींद का इंजेक्शन लगा दिया। वो एक बार फिर होश और खिरद से बेगाना हो गई। सोते हुए भी कुछ कुछ देर में एक आध सस्कारी इसके भयंचे हुए लबों से आजाद हो जाती। सरसों के फूल की मानिंद जर्द चेहरा, कपकपाते बेबस होंठ और दुख से लरसती पलकें इसकी निगाहों की गिरफ्त में थी। सर अब जाएं, मैं मिशगान फूफो के पास हूं। अबीर जान गई थी कि ये मिशगान के बास हैं जो उन्हें अस्पताल लाए हैं। काश मैं फूफो को यह खबर फोन पर ना बताती। वो पिच्चेतावाहे में घिरी हुई थी। इसफर ने भी अपना जाना मुनासिब समझा और डॉक्टर आमिर को इसका ख्याल रखने की हिदायत करके चला गया। अबीर को रह रहकर मां का संगदिलाना रवैया याद आ रहा था। जब ड्राइवर ने आकर उन्हें मिशगान के हादसे के बारे में बताया तो उन्होंने कितनी नफरत से कहा था, पड़ा रहने दो इसे अस्पताल में, इसकी नहुसत ही इस घर की खुशियों को खा गई। लेकिन अबीर ऐसी संगदिली का मुजाहरा ना कर सकी और ड्राइवर के साथ चली आई। रात गए मिशगान की हालत संभली तो वो एक बार फिर रो दी। इस वक्त इसे अबीर का सहारा बहुत बड़ी नेमत लग रहा था। फूफो प्लीज अपने आप को संभालिए। वो नाजुक से कम उम्र लड़की इसे संभालने की कोशिश कर रही थी। मिशगान ने अपने मुंतशिर वजूद को एक बार फिर संभालने की कोशिश की। अब जो हो चुका था इसे बदला तो नहीं जा सकता था। निशाक की मासूम आहें और बेबस सिसकियां कामरान हैदर को ले डूबी थीं। इस रात जबरदस्ती डिस्चार्ज होते वक्त इसे अस्पताल के बिल का ख्याल आया तो वो हरासा हो गई। इतना भारी बिल वो कैसे अदा करेगी? फूफो चलिए। अबीर की आवाज ने इसकी सोचों का इर्तिकाज तोड़ा। लेकिन अबीर वो बिल, वो हकला सी गई। वो आपकी कंपनी ने अदा कर दिया है। अबीर धीरे से बोली। कंपनी वालों ने? इसे खासा अचंभा हुआ, लेकिन यह वक्त ऐसी बातें सोचने का नहीं था। वो अबीर के हमरा घर आ गई। वो थके थके कदमों से घर में दाखिल हुआ तो दीनू बाबा को मुतफक्किर पाया। इस्लाम वालेकुम बाबा।
इसफर ने निहायत आहिस्तगी से सलाम क्या। दीनू बाबा इसका मुजमहिल और निढाल निढाल सा अंदाज देखकर चौंक गए। मुआ उनकी निगाह इसफर के ग्रेबान पर लगे खून के धब्बों पर पड़ी तो वो सख्त परेशान हो गए। अरे इसफर बेटा, ये खून कैसा है? इसफर उनकी बेचैनी और परेशानी देखकर मुस्करा दिया जो उनके चेहरे से हवैदा थी। एक उनका ही तो वजूद था जिन्हें इसफर अपना समझता था। दीनू बाबा यहाँ के बहुत पुराने और वफादार मुलाजिम थे। इसफर को उन्होंने अपने हाथों से पाला था। वो इसफर से बहुत मोहब्बत करते थे और इसफर भी उनकी बहुत इज्जत और एहतराम करता था। सात साल पहले प्लेन क्रैश में इसफर के वालिदैन जाँ बहक हो गए थे। चौंक दोनों ने समाज और ख़ानदान से टकरा कर शादी की थी, लिहाजा इसफर का अपने ननियाल और दधियाल से कोई ताल्लुक नहीं था। अलबत्ता डेथ के बाद कुछ लालची रिश्तेदारों ने इसफर से मिलना चाहा, लेकिन इसफर इतना नासमझ नहीं था जो उनकी नियतों को ना भांप सकता था। वो किसी से भी मिलना पसंद नहीं करता था, सिर्फ दीनू बाबा ही उसके माँ बाप और ख़ानदान थे। कितना अकेला और तन्हा रह गया है। प्यार, मोहब्बत, तवज्जो जैसे जज्बों से कोसों दूर सिर्फ पैसा कमाने की मशीन बन गया है। दीनू बाबा इसफर की शिकस्ता हालत को देखकर दुख से सोच रहे थे। बेटा, तुमने बताया नहीं ये खून किसका है? दीनू बाबा ने फिर अपना सवाल दोहराया तो इसफर जैसे संभला। वो बाबा, मेरे दोस्त का एक्सीडेंट हो गया था तो मैंने इसे अस्पताल पहुंचाया, बस इसी के माथे का खून। वो नपे तले अंदाज में इतना कहकर खामोश हो गया। ओ अब कैसा है तुम्हारा दोस्त? दीनू बाबा ने फिक्रमंदी से पूछा तो यकदम इसफर की आंखों के पर्दे पर रोती बिलखती मिजगान आ गई। इस वक्त वो कितनी टूटी हुई और बिखरी बिखरी लग रही थी। जी बाबा, अब ठीक है। इसफर गुम समसा होकर बोला तो दीनू बाबा ने इत्मीनान का सांस लिया। अच्छा तुम कपड़े चेंज कर लो, मैं खाना लगवाता हूं। इसफर उनकी बात पर सर हिलाकर उठ खड़ा हुआ। बेडरूम के आईने के सामने खड़े होकर इसने अपनी खून आलूद शर्ट को बगौर देखा। कितनी करीब थी वो मेरे इन बाजुओं पर उसका वजूद था। वो अपने बाजू देखता हुआ सरगोशी में बोला, क्यों? दिमाग ने सवाल दागा, वो क्यों मेरे करीब थी? क्योंकि मेरी बाहों में थी। मैं जो इसकी तरफ नजर उठाकर भी देखना नहीं चाहता, सिर्फ इसकी खातिर अस्पताल के सुनसान कॉरिडोर में इतने घंटों तक क्यों खड़ा रहा? दिमाग सवाल पर सवाल कर रहा था और उसके पास कोई जवाब नहीं था। मैंने वो सब इंसानियत के नाते किया था। इसने गोया बड़ी दिक्कतों से दिमाग को जवाब देकर इसे मुतमईन करना चाहा। इंसानियत के नाते दिल यकदम तड़प सा गया और दहाइयां देने लगा। अच्छा, पहले तो तुमने कभी ये इंसानियत नहीं दिखाई। दिमाग इस्तेहज़ाए अंदाज से बोला।
देखो इसफर अली खान, जो लोग दिल में बसते हैं उनके दुख और तकलीफ में हम यूं ही हवास बाख्ता हो जाते हैं। वो तुम्हारे दिल की मकीन नहीं, ये गलत है। वो बदकार अल की बातों से तुम्हारे दिल की खिड़की जरूर बंद हुई थी, लेकिन दरवाज़ा तो खुला रह गया था। वो तुमने बंद क्यों नहीं किया? इसका दिल इसे खरी खरी सुना रहा था। लेकिन वो तलाक याफ्ता, वो अपने दिल से बोला, तो क्या इससे मोहब्बत करना जुर्म है? इससे शादी करना गुनाह है? क्या वो प्यार करने के लायक नहीं? महज इस बात पर कि वो तुम्हारे लिए इन छुई कुल्ली नहीं। वाह इसफर अली खान वाह, तुम मर्द भी कमाल की चीज हो। खुद तो घाट घाट का पानी पीते हो और चाहते हो कि खुद को बारिश की पहली बूंद की मानिंद शफाफ व पाक और उन छुई लड़की मिले जो आसमान से उतर कर सिर्फ तुम्हारी दस्तरस में आए। अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हें इन छुई कुल्ली मिले तो क्या वो नहीं चाह सकती कि इसका चाहने वाला भी किसी को ना छुए? वो भी तो तुम्हें इस्तेमाल शदा कहकर तुम्हारी हस्ती की धज्जियां उड़ा सकती है। इस पर सर थामे बैठा था। इसके अंदर एक घुमसान का रन पड़ा हुआ था। हैदर हाउस इस वक्त लोगों से भरा हुआ था। भांत भांत की बोलियां बोली जा रही थीं। वो सबसे अलग थलग चुपचाप घुटनों में सर दिए आंसू बहा रही थी। किसी ने भी इससे झूठे मुंह ये तक नहीं पूछा कि तुम्हारे माथे पर चोट कैसे लगी। कुजा के इसे गिले लगाकर उसके भाई का पुरसा देते। तकरीबन शाम को कामरान हैदर का ताबूत घर आ गया। घर में जैसे कोहराम बरपा हो गया। रोमा को शिद्दत गम से गश आ रहे थे और चंद माह की जोया इस सारे हंगामे से बेखबर इस भयानक हकीकत से अनजान फरिश्तों जैसी नींद सो रही थी। इस पर भी जाने कौन से जज्बे के तहत मिजगान के भाई की मैयत पर शरीक होने चला आया था। वहीं इसे मेहरान हैदर को देखकर सौ वालेट का करंट लगा। बिजनेस दुनिया के हवाले से वो मेहरान हैदर से अच्छी तरह वाकिफ था और ये जानकर के मिजगान मेहरान हैदर जैसे कामयाब बिजनेसमैन की बहन है, वो मुतहय्यर रह गया। मिजगान को भला इतनी मामूली नौकरी करने की क्या जरूरत है? इस पर बुरी तरह उलझ सा गया। आज कामरान हैदर को इस दुनिया से गए पंद्रह दिन हो चुके थे। वो चुपचाप अनिकिसी में पड़ी बेआवाज आंसू बहा रही थी कि यकदम धमाके से दरवाजा खुला और रोमा बिफरी हुई शेरनी की मानिंद अंदर आई और अंदर आते ही मिजगान पर चील की तरह झपट पड़ी। तुम्हारी वजह से, तुम्हारी वजह से मेरा सुहाग उजड़ गया, मेरी कलाइयों की सारी चूड़ियां टूट गईं, तुमने मुझसे सतरंगी चुनरी छीन कर बेवगी की सफेद चादर मेरे ऊपर डाल दी। रोमा अपने आपे में नहीं थी। भाभी क्या हो गया है आपको? वो अपने आप को बचाती हुई बमुश्किल बोली। उज़्मा बेगम भी दरवाजे पर खड़ी इसे खून आशाम निगाहों से घोर रही थी। तुमने ही वहां आने की जिद की थी और बेचारा कामरान रात दिन का फर्क भुलाए तुम्हें वहां बुलाने की कोशिश कर रहा था और इसी कोशिश में एक दिन वो घर से निकला और फिर जिंदा वापस न आया।
रोमा थक कर जमीन पर बैठ गई और फूट फूट कर रोने लगी। उन्हें अपने सर से शौहर के नाम की चादर छन गई तो मेरी बहन के सायबान पर अपनी हसद की चिंगारी से आग लगा दी। भाभी उज़्मा बेगम के जहर उगलते जुमलों की वो ताब ना लाकर चला उठी। वो मेरा भाई था, मेरा माँ जाया था, मैं भला क्यों उसके घर पर नजर लगाती? मैं तो इसका घर। इतना कहकर वो जोर जोर से रोने लगी। भैया, सिर्फ तुम्हारा घर बचाने की खातिर ही तो मैंने अपनी जबान पर खामोशी के कुफुल डाले थे। लोगों की तेग और तलवार जैसी काटदार बातें अपनी रूह पर सही थीं, उनकी नफरत और हिकारत से लबरेज आंखें अपने दिल पर सही थीं, और अब जब तुम चले गए तो भी मैं ही मतूब ठहराई गई। वो दिल में चिल्लाते हुए रोए गई। मिशगान ने दोबारा ऑफिस ज्वाइन कर लिया था। इसफर ने ऑफिस के स्टाफ को मिशगान के भाई की डेथ की खबर दे दी थी। अलबत्ता इसके घर का एड्रेस नहीं बताया था, वरना वो सब उसकी इतनी मुस्तहकम पोजीशन देखकर अंगुश्त बदंदारा जाते। लिहाजा आज जब वो ऑफिस आई तो सभी ने इससे तज़ियत की। लिल और अरबाज ने भी रस्मी अंदाज में अफसोस किया। मिशगान इस बात से अनजान थी कि इसफर उसके भाई की मैयत पर घर आया था। अलबत्ता अबीर ने इसे ये बात बता दी थी कि इसफर ही इसे हस्पताल लेकर आया था, जिसे सुनकर वो अब उसका सामना करने से हिचकिचा रही थी। अलबत्ता दिल ही दिल में इसकी एहसानमंद थी कि वो इसे हस्पताल ले गया था और इस हादसे से ऑफिस के तमाम स्टाफ को भी बेखबर रखा गया था। सिवाय ऑफिस के बाहर मौजूद गार्ड और इसफर के ड्राइवर के इस वाकये का किसी को इल्म नहीं था। इतने दिनों का काम जमा हो गया था, वो तंदही से अपने काम में जग गई। ऑफ टाइम पर उसने सर उठाया तो यकदम बेतहाशा थकन का एहसास हुआ। वो एक हाथ से अपनी दुखती गिदू को दबाती हुई सीट से उठी। सिवाय एक दो वर्कर्स के तमाम स्टाफ जा चुका था। वो फाइल लेकर इसफर के रूम में गई। दो तीन बार नाक किया लेकिन जवाब नदारद। इसने दरवाजा खोलकर अंदर झांका तो वहां कोई नहीं था। वो ये सोचकर अंदर चली आई कि इसफर की टेबल पर फाइल रखकर चली जाएगी। अभी वो मेज पर फाइल रख ही रही थी कि खट से दरवाजा बंद होने की आवाज पर वो बिजली की सूरत से पीछे पलटी और मुकाबिल को देखकर उसकी रूह जैसे जिस्म से खिंच गई। ओहो, कितनी खूबसूरत घड़ी है ये कि मैं और तुम इस कमरे में तन्हा है। वो भी बिक्काना निगाहों से इसके सरापे का जायजा लेते हुए बोला। मिशगान का पूरा जिस्म कांप उठा। दिमाग साई साई करने लगा। काले कपड़ों में मलबूस काली गहरी आंखों में सुगवारी की दाल लिए, जिसके अंदर से छलकती गुलाबियों ने इसकी आंखों को मजीद कातिल बना दिया था। अरबाज को बहका गई। बंद करी अपनी ये फजूल बकवास।
मिशगान दुरुस्तगी से बोलती हुई तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ी, लेकिन ये किया। अरबाज ने आगे बढ़कर फरार के सारे रास्ते मसदूद कर दिए। मिस्टर अरबाज, होश कीजिए, छोड़िए मेरा रास्ता। मिशगान कांपती हुई लड़खड़ाती आवाज में बेरब्त सी होकर बोली, अरे जान, तुम्हारे इस हुसैन मुखड़े और दिलकश सरापे ने मुझे खुद से बेगाना कर दिया है और तुम कहती हो कि होश करूं। अरबाज गुनगुना कर बोलते हुए इसकी तरफ बढ़ा। खबरदार, जो एक कदम भी आगे बढ़ाया मम, मैं शोर मचा दूंगी। वो हकला कर बोली। अरबाज कहकहा लगाकर हंस पड़ा। इस वक्त बाहर कोई भी नहीं है और वैसे भी कमरा साउंड प्रूफ है और तुम्हारा बास मिस्टर इसफर अली खान भी अभी ही निकला है। ओ तो ये मेरी ताक में था, अब क्या करूं? ए मेरे मालिक, मुझे इस खूनी भेड़िए से बचा ले। मिशगान दिल ही दिल में दुआएं मांगने लगी। यकदम इसने मिशगान की फूल जैसी कलाई अपने दरिंदे नुमा हाथों में जकड़ ली। अरबाज, छोड़ो मुझे। वो हल्क के बिल धाड़ी। और शायद यह कबूलियत का वक्त था कि यकलख्त दरवाज़ा जोर जोर से बजाया जाने लगा। अरबाज और मिशगान दोनों ने बेसाख्ता दरवाजे की तरफ देखा। इस पर जो घर जाने के लिए ऑफिस से काफी दूर निकल आया था कि मुआ अपना मोबाइल याद आने पर गाड़ी रिवर्स करके ऑफिस आया, जो वो अपने कमरे में भूल आया था। पार्किंग पर अरबाज की गाड़ी देखकर वो बुरी तरह चौंक गया। फिर जैसे कोई ख्याल बिजली की मानिंद को निदा। जिस वक्त वो उजलत में अपने रूम से बाहर निकला था, मिशगान फाइल में सर निहोड़े दुनिया और माफिया से बेखबर काम में मसरूफ थी। इसे इसफर के जाने का भी एहसास न हुआ। वो तीर की तेजी से तकरीबन भागते हुए अंदर आया और अपने रूम का दरवाज़ा लाके देखकर इसे बेतहाशा अंदाज में पेट डाला। इसका ख्याल सौ फीसद दुरुस्त साबित हुआ। सुर्ख आंखें लिए अरबाज ने काफी घबरा कर दरवाज़ा खोला। इस पर जिस तेजी से अंदर आया, इसी तेजी से कोई वजूद इससे बुरी तरह टकराया और उसके शाने से लिपट कर बुरी तरह सिसक उठा। सर प्लीज मुझे इस वहशी से बचा लें, प्लीज सर मुझे यहां से ले चलिए। मिशगान इंतहाई खौफ व बेबसी के आलम में रोते हुए बोल रही थी और इसफर को इस समय यूं लगा जैसे कोई आतिश फिशां इसके अंदर फूट पड़ा हो। इसने कीना तूज निगाहों से अरबाज को देखा। अरबाज गुड़बड़ा सा गया। देखो इसफर। शट अप अरबाज आसिफ। वो इसकी बात काट कर शेर की मानिंद धाड़ा। तुम्हें हिम्मत कैसे हुई कि मेरे रूम में मेरे ही वर्कर के साथ ये बदतमीजी करो? अरबाज उसके इश्तियाल को देखकर अंदर ही अंदर खाइफ होकर बोला था, जिसे सुनकर इस पर जैसे गर्म तंदूर में जा गिरा था। यार ये सब तो चलता ही है, और फिर ये सब तो तुम्हारे लिए भी नया नहीं है। अरबाज अपनी जबान यहीं रोक लो, वगरना मैं कुछ कर बैठूंगा। मैं तुम्हारी तरह इतना रजील और कमीना नहीं हूं कि किसी मजबूर और बेबस लड़की के साथ जबरदस्ती करूं।
जबकि मिशगान इसफर के शाने से अलहदा होकर एक जगह हरासा सी खड़ी सारी कार्रवाई देख रही थी। ओ तो फिर यूं कहो ना कि तुम भी इसके तलबगार हो गए। इसके हसन की कशिश ने तुम्हारे सारे उसूलों को पानी में बहाकर तुम है। अरबाज, वो इतने जोर से धाड़ा कि मिशगान को अपना दिल बंद होता महसूस हुआ और फिर अगले ही लम्हे वो दोनों गुत्थम गुथा हो गए। मिशगान बुरी तरह हवास बाख्ता हो गई और लरसते हाथों से इंटरकाम के जरिए बाहर खड़े गार्ड को ऊपर बुला लिया, जिसने बमुश्किल दोनों को अलहदा किया। देख लूंगा इस पर तुमको, तुमने इस दो टके की लड़की की खातिर मेरी दोस्ती पर लात मारी है। इस पर दोबारा बिफर कर फिर उसकी तरफ लपका, लेकिन गार्ड ने इस को मजबूती से पकड़ लिया। अरबाज संगीन नताइज की धमकी देता फौरन रफू चक्कर हो गया। गार्ड भी इस्फर को ठंडा करके बाहर चला गया। इस्फर अपने होंठों के किनारे से निकलते खून को अपनी आस्तीन से साफ करने लगा, जबकि मिशगान कोने पर ड्री सहमी खड़ी थी। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो यहां से भाग निकले या इस मेहरबान का शुक्रिया अदा करे जिसने इसकी इज्जत बचाई थी। मुआ इस्फर की निगाह हरासा सी मिशगान पर पड़ी। क्या जरूरत थी अरबाज की मौजूदगी में तन्हा अंदर आने की? वो इस पर बरस पड़ा। मिशगान हैरान रह गई। सर आप गलत समझ रहे हैं। जब मैं फाइल रखने आई थी तो कमरे में कोई नहीं था। इसने पीछे से आकर वो महज मिनमिना कर रह गई। आइए मेरे साथ। वो सख्ती से बोलता लंबे लंबे डग भरता बाहर आ गया तो मिशगान भी बाहर टेबल से अपना पर्स उठाकर तकरीबन इसके पीछे भागी और चुपचाप उसके हमरा गाड़ी में बैठ गई। थोड़ी देर पहले गुजरने वाला असाब शिकन वाकिया अभी तक इसके हवासों को मुख्तल किए हुए था। इस पर इंतहाई धीमी रफ्तार से ड्राइविंग कर रहा था। कमीज के ऊपरी दो तीन बटन टूट चुके थे, जबकि होंठ का किनारा जख्मी था। मिशगान क्या अब मेहरान हैदर की सगी बहन है? सवाल इंतहाई गैर मुतवक्के था। मिशगान इसे अचंभे से देखने लगी। यस सर, वो मेरे सगे भाई हैं। मिशगान गहरी सांस लेते हुए बोली। तो फिर अब क्यों इतनी मामूली सी जाब कर रही है? आखिर ऐसी क्या मजबूरी है? दिमाग में कई दिनों से कुलबुलाता सवाल आज इस्फर के होंठों में आकर आजाद हो गया। आप नहीं समझेंगे सर, क्योंकि आप एक मर्द हैं और एक मर्द कभी भी औरत के दुख और उसकी मजबूरी को नहीं समझता। अलबत्ता इसकी मजबूरी का फायदा जरूर उठाता है। लहजा था आ फिर बहुत सारे टूटे हुए कांच इस्फर महज इसे देख कर रह गया।
भीगी हुई आवाज में न जाने कितनी आहें और गूंगी सिसकियां गूंज रही थीं और गीली आंखों से बरसात बरसना ही चाहती थी। देखिए मिशगान, आप अपने दिल का बोझ मुझसे कहकर हल्का कर सकती है। मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं बहुत अच्छा इंसान हूं, आपकी ज़रूर मदद करूंगा, लेकिन इतना ज़रूर कहूंगा कि आपकी मजबूरी का कभी नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाऊंगा। वो मजबूत लहजे में बोला। वो भी अपने दिल में बोझ लिए लिए थक गई थी। कभी कभी इसे यूं महसूस होता कि इस बोझ तले कहीं इसका दिल ही ना बंद हो जाए। और इसफर ने इसे अरबाज से बचाकर यह बखूबी साबित कर दिया था कि वो इसकी कमजोरी से फ़ायदा नहीं उठाएगा। यक लख्त मिशगान ने इसे सब कुछ बताने का फैसला कर लिया। अपनी भाभियों और भाई की कज अदाइयां, तलाक के बाद मां की मौत, खानदान वालों के रवैये सब कुछ बता दिया, लेकिन वो नहीं बताया जो इसफर जानना चाहता था। लेकिन मिशगान, इस शख्स ने आपको शादी की दूसरी सुबह ही तलाक क्यों दे दी? इसफर उलझते हुए इस्तफसार कर रहा था। आप जानकर क्या करेंगे? ये राज मैं किसी को नहीं बताऊंगी सर। वो कतियत से बोली तो इसफर महज इसे देख कर रह गया। लेकिन इतना बता दूं कि वो अटक सी गई, लेकिन फिर थोड़ा संभल कर बोली, वो शख्स मुझे अपने घर रुखसत करके ले जाने के बाद सुबह ही कमरे में आया था और तलाक का झूमर रुनुमाई के तोहफे के तौर पर मेरी पेशानी पर सजा गया, लेकिन मेरी इस बात पर किसी ने यकीन नहीं किया। वो रुंधे हुए लहजे में बोली, क्या नाम था इस शख्स का? मोड़ काटते हुए इसफर ने यूं ही पूछ लिया। आजर मुक। इसफर का पीर यकदम ब्रेक पर जा पड़ा और गाड़ी एक झटके से रुकी। मिशगान ने घबरा कर उसकी तरफ देखा, जिसका चेहरा इंतहाई मुतगय्यर हो रहा था। सर अब ठीक तो है? मिशगान की परेशान सी आवाज इसफर के कानों में आई तो बमुश्किल इसफर ने अपने आप को संभाला। Yes I am okay. Mishgan, मुझे तुम्हारी तलाक की वजह मालूम हो गई है। वो दिल ही दिल में मिशगान से मुखातिब होकर बोला और फिर अगले ही पिल गाड़ी फुल स्पीड पर दौड़ा दी, जबकि इसी स्पीड से इसफर का जहन भी दौड़ रहा था। दूसरे दिन ही ऑफिस से वापसी पर अरबाज आसिफ ने अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए इसफर पर हमला करवा दिया। खुशकिस्मती से इसफर बाल बाल बच गया। गोली इसके बाजू को चीरती हुई निकल गई थी। पुलिस ने अरबाज को गिरफ्तार कर लिया था। इस वक्त इसफर अस्पताल में एडमिट था, जबकि इस हादसे के बारे में मिशगान के फरिश्तों तक को खबर नहीं थी। अगले दिन वो ऑफिस आई तो हर एक की जबान पर इसफर के साथ होने वाले हादसे का जिक्र था, जिसे सुनकर वो सन्नाटे में आ गई। दिमाग जैसे माउफ सा हो गया। ये सब मेरी वजह से हुआ। भाभी ठीक कहती हैं, मैं हूं ही मनहूस, हर कोई मेरी बदौलत दुख और मुश्किल में गिरफ्तार हो जाता है। वो शर्मिंदगी और नदामत के समंदर में डुबकियां खाने लगी। अरे आजर, तुम पाकिस्तान कब आए?
इस पर जो अस्पताल के बेड पर लेटा मैगजीन देख रहा था, आजर को अपने कमरे में दाखिल होते देखकर इंतहाई मुताज्जिब होकर बोला, जबकि लहजा जोश और खुशी से बिल्कुल आरी था। पहले तुम ये बताओ, तुम ठीक तो हो? वो इसकी हैरानी को नजरअंदाज करते हुए इंतहाई मतफिकराना अंदाज में बोला, मैं बिल्कुल ठीक हूं। इस पर उसकी परेशानी देखते हुए धीरे से मुस्करा दिया। ये तुमने बैठे बिठाए किस बात पर अपने बिजनेस पार्टनर से दुश्मनी मोल ले ली? मैं कल शाम ही बिजनेस के सिलसिले में यहां आया और आज तुम्हारे घर गया तो दीनू बाबा से मालूम हुआ कि मौसूफ अस्पताल में जख्मी पड़े हैं। आजर तफसील से बोला, बस यार ऐसा भी हो जाता है। वो टालने वाले अंदाज में बोला, और तुम सुनाओ कैसे हो और फरहीन कैसी है? इस्फर के इस्तफसार पर आजर के मुस्कुराते होंठ यकलख्त सिमट गए। इस्फर, आजर और फरहीन ये तीनों यूनिवर्सिटी के ज़माने के गहरे दोस्त थे, जबकि फरहीन और आजर एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे। एम बी ए करने के बाद फरहीन अपने वालिदैन के साथ लंदन सेटल हो गई तो आजर भी आला तालीम के हुसूल और फरहीन की कशिश में लंदन चला गया, जबकि इसफर अली खान ने अपने बाप का बिजनेस संभाल लिया। आजर के जाने के कुछ अरसे बाद ही इसकी बहन के साथ बहुत बड़ा हादसा हो गया। चूंकि इसफर आजर के घर आता जाता था, लिहाजा हर बात से वाकिफ था। इसे भी निशाक की बेबस मौत का सख्त रंज हुआ। वो देख रहा था कि आजर निशाक के कातिल से बदला लेने के लिए सख्त बेचैन है, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि वो अपनी मासूम बहन का इंतकाम इसी जैसी एक मासूम और बेगुनाह लड़की यानी इस शख्स की बहन से लेगा, जिसका नाम मिशगान हैदर था, जो आजर के इंतकाम की भेंट चढ़ गई थी। कितनी मुमासलत थी निशाक और मिशगान में, एक इब्न आदम की हवस का निशाना बनी और दूसरी इब्न आदम के ही अंधे इंतकाम का शिकार हुई। एक ने इससे जिंदगी का हक छीन कर मौत के हौलनाक अंधेरों में धकेल दिया और दूसरे ने इसका मान, गुरूर और उसके पिंदार को छीन कर इसे अजियतनाक जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिया। लेकिन मिशगान निशाक से कहीं ज्यादा बहादुर निकली। इसने रुसवाइयों के खौफ से खुदकुशी नहीं की, बल्कि हर तीर हर वार को अपने दिल में सहा। इसने जिंदगी की आंखों में आंखें डालकर हालात का सामना किया। इसफर, इसफर, आहा इसफर आजर की आवाज पर जैसे गहरी नींद से जागा। तुम ठीक तो हो? आजर परेशान होकर बोला। हाँ ठीक हूं, क्यों क्या हुआ? इसफर धीरे से बोला। इतनी देर से मैं बोल रहा हूं और तुम न जाने कुन भूल भलियों में गुम हो। वो खफा खफा सा बोला। सॉरी यार। वो शर्मिंदा हो गया। तुमने बताया नहीं फरहीन कैसी है? अचानक इसे अपना सवाल याद आ गया।
फरहीन ठीक नहीं है इस पर। आजर के लहजे में जैसे दुख सिमट आया। क्यों, क्या हुआ? इस पर फरहीन कभी मां नहीं बन सकती। आजर इंतहाई आजुर्दगी से बोला। ओ, ये सुनकर इसे भी दुख हुआ। जानते हो इस पर वो कहती है कि हमें इसकी बद्दुआ लगी है, इस पर उसकी सिसकियों ने हमारी जिंदगियों से कहकहों को छीन लिया, हमें इसके आंसुओं ने हमारी खुशियों के रंगों को बहा दिया, इसकी आहों ने हमें ठंडी बहारों से निकाल कर जलते हुए खिजा के मौसम में धकेल दिया। आजर बिखरा बिखरा सा बोले जा रहा था। ओ तो तुम भी मिजगान को दुख देकर खुश नहीं रहे और खुश रह भी कैसे सकते थे? एक मासूम और बेगुनाह को तुमने अपने बदले की सलीब पर जो चढ़ा दिया था। वो तासुफ से सोचे गया। इस पर जिन दिनों तुम मानचेस्टर गए थे मैं पाकिस्तान आया था। मैं निशाक का इंतकाम लेने के लिए बिल्कुल अंधा हो गया था। मैं फूल प्रूफ प्लान के साथ यहां आया और इस जलील इंसान की बहन से शादी की और फिर अगली सुबह ही तलाक नामा इसके हाथों में थमा कर अपना इंतकाम पूरा कर लिया। लेकिन इस पर यकीन करो, इस दिन के बाद से ही मैं बहुत बेसुकून हो गया। मेरा ज़मीर मुझे हर वक्त सरजनिश करता है। मुझे डायरेक्ट कामरान हैदर से इंतकाम लेना चाहिए था, लेकिन मैं इंतकाम की आग में बिल्कुल अंधा हो गया था। वो नदामत से चूर लहजे में बोला। इस पर बिल्कुल खामोश बैठा उसकी कत्था सुन रहा था, जो वो पहले से ही जानता था। मुझे इसकी बहन को मोहरा नहीं बनाना चाहिए था, बल्कि इस कमीने से। वो अब इस दुनिया में नहीं है। इस पर उसकी बात काट कर आहिस्तगी से बोला। आजर जैसे भौंचक्का सा रह गया। तुम्हें कैसे मालूम के कामरान हैदर? इस पर को आजर के सवाल का जवाब देने की नौबत ही नहीं आई। कोई दरवाजे पर दस्तक देकर अंदर दाखिल हुआ, जिसे देखकर आजर के सर पर सातों आसमान गिर पड़े और मुकाबिल की हालत भी आजर से मुख्तलिफ नहीं थी। साकित हाथों से यकलख्त फूलों का बोके गिरा और वो उल्टे पांव तेजी से बाहर की तरफ भागी। मिशगान। आजर इंतहाई बेचैनी के आलम में इसे पुकारता हुआ बाहर की तरफ लपका, लेकिन वो हुआ कि झोंके की मानिंद ये जा वो जा। इस पर ये यहां कैसे आई? क्या तुम इसे जानते हो? इस पर प्लीज टेल मी। आजर तड़प कर इस्फर के करीब आया और उसको अपने हाथों से झंझोड़ डाला। अकुर फिर इस्फर ने इसे सब कुछ बता दिया। तुम में और कामरान हैदर में क्या फर्क है आजर? कामरान हैदर ने निशा को रुसवाइयों के अंधेरे में धकेला और तुमने मिजगान को बदनामियों के गार में, लेकिन मिजगान बहुत अजीम निकली। इसने किसी के भी सामने तुम्हें बुरा भला नहीं कहा और मुझे यकीन है कि इसने तुम्हें कभी बद्दुआ भी नहीं दी होगी। इसने तो इंतहाई जब्त और सब्र के साथ अपने भाई के गुनाह को अपने बेदाग दामन में छुपा लिया और तुम्हारी कमजरफी और दरिंदगी को अपने आंचल में बांध लिया, बल्कि दरपर्दा इसने तुम्हारी बहन की रुसवाइयों को भी अपने सीने में छुपा लिया, वगरना हकीकत खिलने पर लोग तुम्हारी मासूम बहन पर भी कीचड़ उछालने से दरेग नहीं करते। नहीं आजर मुक, वो अजीम लड़की कभी बद्दुआ नहीं दे सकती। इसका जब्त और सब्र तुम दोनों को ले डूबा।
इस फर बोलता चला गया और आज़र गोया नदामत और शर्मिंदगी के गहरे कुनवे में उतर गया। ठंडी ठंडी खुशबुओं से बोझल हवाएं मेरे तन मैन को महका जाती है। मेरे दिल के आंगन में मसर्रत और तमानियत और चाहतों के पंछियों ने डेरा जमा लिया है। मेरी आंखों में सुकून और तमानियत और चाहे जाने का रंग हमेशा के लिए ठहर गया है। मेरे होंठों पर उलूही मुस्कुराहट ने अपना बसेरा कर लिया है और मेरे दामन में कुदरत ने इतनी खुशियां भर दी हैं कि जिन्हें संभालना मुश्किल हो गया है और उन सब चीज़ों का कारण सिर्फ इसफर अली खान की ज़ात है जिसने मुझे फर्श से उठाकर अपनी पलकों ले अर्श पर इंतहाई शान और फ़ख्र से बिठा दिया है, जिसने मेरे अधूरे वजूद को अपनी चाहत और तवज्जो से मुकम्मल कर दिया है। और मेरी दोनों भाभियां जो मुझे मनहूस और काबिल नफरत समझती थीं, आज मुझसे इंतहाई मरूब नजर आती है। मेहरान भैया भी मुझसे बड़े लिहाज और मुरव्वत से मिलते हैं, क्योंकि अब मैं दरख्त से टूटा वो खिज़ां रसीदा पता नहीं हूँ जो ज़माने की तुंद और तेज़ हवाओं में अल्फाड़ रहा था, बल्कि डाल में खिले इस गुलाब की मानिंद हूँ जिसका माली दिन और रात इसकी हिफाजत करता है। मैं मिशगान हैदर नहीं बल्कि मिसेज मिशगान इसफर हूँ। हाँ, इसफर मेरा शौहर, मेरा गुरूर, मेरी अधूरी ज़ात को मुकम्मल करने वाला। और ये सच है कि अगर इस दिन में इसफर की बात ना मानती तो वही बेचैनी और बेसुकूनी के काले साए मेरी ज़ीस्त पर हमेशा के लिए छा कर मेरे दामन में वही कसक और इज़्तिराब डाल जाते जो भैया आज़र और फरहीन की जिंदगी को खोखला कर रहे थे। कितनी अजीब बात है न कि एक वो मर्द आज़र मुख था जिसने मुझे तपती धूप के नीचे ला खड़ा किया था, और एक मर्द इसफर अली खान है जिसने इस सुलगती और जलती धूप से मुझे खींच कर अपनी मोहब्बत की ठंडी छांव में पनाह दी। इस दिन हस्पताल में मैं आज़र और इसफर को एक साथ देखकर इसफर से सख्त बदगुमान हो गई। मैं समझी कि आज़र मुझे फिर बर्बाद करने के लिए कोई चाल चल रहा और इसफर उसका साथ दे रहा है। मेरा खुद साख्ता इंकशाफ मेरे लिए सख्त अजियत का बाइस था, क्योंकि मैं अनजाने में इसफर को चाहने लगी थी। फिर एक दिन इसफर मेरे पास आया और तमाम हकीकत से मुझे आगाह किया। सच्चाई इसके चेहरे और आंखों से बखूबी झलक रही थी। इसने मुझसे दरखास्त की थी कि मिशगान तुम्हें दुख देकर आज़र भी सुकून से नहीं है। ये नफरत और मोहब्बत दोनों ही ऐसी हैं जो इंसान को किसी पिल चीन नहीं लेने देती। मैं जानता हूं कि तुम्हारा आज़र के साथ नफरत का रिश्ता है जो तुम्हें इसे कभी भूलने नहीं देगा। तुम नफरत के आग में जलकर तुम खुद भी बेसुकून व बेकरार रहोगी। मेरी दरखास्त है कि तुम उसे मुआफ कर दो, क्योंकि मुआफ कर देने का पुरकैफ एहसास तुम्हारी जिंदगी को सुकून और तमानियत से भर देगा, वगरना तुम भी नफरत के एहसास में ताहियात सुलगती रहोगी। और मैं जैसे मिसमरिज्म की कैफियत में इसफर अली खान की बातें सुने जा रही थी। इसका एक एक लफ्ज मेरे दिल में उतर रहा था जो कह रहा था, मिशगान तुम्हारी जिंदगी में यह गमों और दुखों की धूप ढल जाएगी, तुम्हारी जिंदगी में सिर्फ खुशियां, मुसर्रतें और इत्मीनान होगा। तुम आज़र को मुआफ कर दो और मेरी बाहों की छांव में आकर पनाह ले लो। मेरा यकीन करो मिशगान, ये धूप ढल जाएगी।
इसफर की आखिरी बात पर मैंने सख्त मुताज्जिब होकर इसे देखा जो कह रहा था, मिशगान मैं तुमको चाहता हूं, आज से नहीं बल्कि इस वक्त से जब मुझे तुम्हारी तलाक होने की वजह भी मालूम नहीं थी। मैं अपने साबिका ख्यालात पर नादिम हूं मिशगान। वो आहिस्तगी से बोला। ये आखिरी फांस भी मेरे दिल से निकल गई और फिर मैंने आज़र को खुलूस दिल से मुआफ करके इसफर की बाहों में पनाह ले ली और फिर मेरी जिंदगी से दुखों और तकलीफों की धूप वाकई ढल गई। वो अपने कमरे की खिड़की खोले जाने लतनी देर से सोचे जा रही थी। मुआ इसफर की गाड़ी का हार्न बजा तो वो यकलख्त माजी की गलियों से बाहर आ गई और इंतहाई सरशारी से इसफर का इस्तकबाल करने बाहर चली गई, क्योंकि वो जानती थी कि ऑफिस से आते ही वो सिर्फ इसकी सूरत देखना चाहता है। और नीलगों आसमान के सीने पर बैठे सितारों के काफिले इसफर के वालिहाना पिन को देखकर मुस्करा दिए। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।